ठीक है, तो बच्चों जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दीजिए क्या हम सब लोग लाइव हो चुके हैं। आज बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, मैं बताऊंगा कि आज मैं क्या करने वाला हूं और आप खुद डिसाइड करिएगा कि ये कंटेंट आपके लिए कितना बेहतर है। बच्चों अगर आप लोग alp टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप फिजिक्स या बेसिक साइंस पढ़ रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, जब इसमें चैप्टर पढ़ाया जाता है basic electricity, बच्चों पिछली बार का पेपर उठा के देखिए, बीएसईडी के 40 क्वेश्चन में से लगभग हर शिफ्ट में 4 से 5 क्वेश्चन जो है basic electricity के पूछे गए। और मैं दावा करता हूं कि आज मेरे अगर आपने ये 120 क्वेश्चन पूरी तरह से सॉल्व कर लिया basic electricity के, तो आप अपने 4 से 5 नंबर को एकदम पक्के समझिए, चाहे वो हमारा CBT-1 हो या फिर CBT-2 हो, है ना। CBT-2 में तो आना ही आना है। तो आप क्या है ये 4 से 120 क्वेश्चन, और मैं इसकी पूरी की पूरी पीडीएफ भी दूंगा। और एक्चुअली में ये हम लोगों का पेड लेक्चर था, लेकिन मैंने सोचा कि आज मैं आपको एक पेड लेक्चर को पूरी तरह से फ्री कर देता हूं। तो आज मैं आपको पेड लेक्चर की जो पीडीएफ है उसको फ्री करके पढ़ा रहा हूं, ताकि आप समझ सके कि हाँ कंटेंट कितना बेहतर है। चलिए मैं पीडीएफ पहले दिखा देता हूं, है ना। तो बच्चों ये रही basic electricity की, यानी बेसिक इंजीनियरिंग ड्राइंग की पीडीएफ। आप थोड़ा गौर से देखिए, इसमें आप क्वेश्चन का स्टैंडर्ड देखिए और आपको इसमें हर तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। आप बहुत सारे क्वेश्चन इसमें प्रीवियस ईयर भी होंगे, ये देखिए, और बहुत सारे कह सकते हो इसमें नए क्वेश्चन भी फ्रेम किए गए हैं। अब मैं आपको इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी दिखा दूं कि कौन कौन से देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अब इसमें ग्रुप डी में पूछे गए सवाल भी दिए गए हैं मैंने, जैसे कि वाला सवाल ग्रुप डी में आया हुआ सवाल है, ये 2018 का सवाल था जो मैंने अभी दिखाया। इसी तरीके से और भी आप देखिए, ये सारी की सारी पीडीएफ यानी 120 क्वेश्चन की पूरी की पूरी पीडीएफ, ये 120 क्वेश्चन की पीडीएफ है ना। अब ये वाला सवाल देखिए 79 नंबर आपने कई बार सॉल्व किया होगा। ये 79 नंबर का क्वेश्चन जो है बच्चों, ये तुम्हारा क्वेश्चन कई बार पिछली बार सेट में पूछा गया है, है ना। तो ऐसे ही ये 120 क्वेश्चन थे, वो भी अच्छे क्वेश्चन थे, जैसे कि अमीटर की रीडिंग वाले क्वेश्चन है, ये देखिए, समझ रहे हैं ना। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है ये मैं आपको आज कराने वाला हूं, और इसकी पीडीएफ को आप टेलीग्राम में ले लीजिएगा, टेलीग्राम से आप पूरी पूरी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने हर तरह के क्वेश्चन डाल रखे हैं, मतलब मैं दावा करता हूं कि अगर आप आ, पढ़ते हैं basic electricity का ये 120 क्वेश्चन, तो इन क्वेश्चन के बाहर सिंगल ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। आप पढ़ के देखिए। तो बच्चों ये पीडीएफ जैसी क्लास खत्म होगी तो मैं इसमें टेलीग्राम पे डाल दूंगा। मैंने इसमें ग्रुप डी 2022 का भी क्वेश्चन इन्वॉल्व करके रखा है, जैसे कि ये वाला सवाल देखा, ये वाला सवाल ग्रुप डी 2022 का था, है ना। तो ऐसे ही ये देखिए, ये वाला न्यूमेरिकल भी 2022 का है, इसमें न्यूमेरिकल भी मैंने डाले हैं और 120 क्वेश्चन है और 120 क्वेश्चन की ये रही आपकी आंसर की। ओके, इसकी खास बात और है, खास बात क्या है कि इस पीडीएफ का जो सोल्यूशन है ना, उसके लिए आपको यहां बार कोड दिए गए हर पेज में, ये बार कोड। तो ये बार कोड आप जैसे ही स्कैन करोगे तो आप इसके सोल्यूशन में भी पहुंच पाओगे, क्योंकि पूरा 120 आज होना थोड़ा पॉसिबल नहीं है। तो बाकी क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको इस बार कोड में मिलेगा। माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करना, वहां पर बार कोड को स्कैन करने का ऑप्शन आएगा, मैं बता दूंगा अभी वीडियो में। आप जैसे ही वाले बार कोड को स्कैन करेंगे तो आप जो है ना कह सकते हो इसके सोल्यूशन में भी पहुंच जाएंगे, है ना। तो चलो फिर मैं इसके सोल्यूशन को शुरुआत करता हूं। अब मैं बच्चों पीडीएफ से सोल्यूशन कराऊंगा तो थोड़ा मुश्किल पड़ जाएगा, तो मैं डायरेक्ट जो है पीपीटी में वापस आ जाता हूं और पीपीटी से क्वेश्चन का सोल्यूशन करते हैं। पीडीएफ कहां मिलेगा? अच्छा, ये पीडीएफ कहां मिलेगा, सबसे पहले मैं बता दूं इसका सोल्यूशन कैसे मिलेगा। तो बच्चों पीडीएफ मिलेगा आज की क्लास खत्म हो जाने के बाद टेलीग्राम चैनल पे, वहां से आप डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हो। Pathshala Railway Exams, ये टेलीग्राम चैनल का नाम है Pathshala Railway Exams. यहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा इस टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। आप भी खूब प्रचार करते हैं, आप अच्छा पढ़ाते हैं, ये सब कोई जानता है। धन्यवाद, धन्यवाद। चलिए तो मैं बात करता हूं। तो अगर आप लोग इस लेक्चर को देखने के बाद basic science engineering ड्राइंग का कंप्लीट बैच लेना चाहते हो तो मैं एक मिनट बता देता हूं, फिर क्लास शुरू करते हैं क्योंकि मैराथन है। आपको बता दें basic science engineering ड्राइंग का बैच माई पाठशाला के एप्लीकेशन पे चलता है। पूरा का पूरा जो है 100 घंटे प्लस का कोर्स है, कम से कम 100 घंटे, इससे कम नहीं जाएगा, हो सकता है इससे ऊपर ही चला जाए। क्लास क्वेश्चन पीडीएफ मिलेगी आपको, जैसे मैंने बताया दिखाया, ये तो क्वेश्चन पीडीएफ थी, क्लास पीडीएफ भी होती है। बाईलैंग्वेज कंटेंट होगा, डिटेल कंटेंट होगा, न्यूमेरिकल अप्रोच आपको बेस्ट मिलेगी, और सबसे बड़ी बात वीडियो का डाउनलोड और पीडीएफ का डाउनलोड भी मिलेगा। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो 360 क्वेश्चन थे बच्चों, वो भी आपको सोल्यूशन में मिलेंगे। कोई डाउट है तो आप ये जो नंबर है इन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। बैच को लेने के लिए कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, ठीक है। चलो तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। और ये रहा बच्चों आज का पहला क्वेश्चन, पढ़िए समझिए और जल्दी से मुझे इस पहले प्रश्न का उत्तर बताइए कि इस पहले प्रश्न का आंसर किसके साथ जाना चाहिए, ठीक है, बताइए आंसर। और हर क्वेश्चन का आपको डिटेल सोल्यूशन मिलेगा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, पढ़िए भाई जल्दी से बताइए।
क्वेश्चन लिखा है, चित्र में छह ओम का एक प्रतिरोध, दो तार है, छह ओम छह ओम, और एक ये सेल है, ये क्या है सेल, जिसका विद्युत वाहक बल बारह वोल्ट है। बच्चों इसका विद्युत वाहक बल इन्होंने बारह वोल्ट बोल दिया, और इसके अलावा एक और चीज बोल दी, इसका आंतरिक प्रतिरोध तीन ओम है, यानी इस बैटरी का या सेल का आंतरिक प्रतिरोध कितना बोल दिया बच्चों, तीन ओम बोल दिया। तो स्विच एस को बंद करने के बाद, यानी ये जो स्विच एस है, अगर मैं इस स्विच एस को बंद कर दूं, बंद करने का मतलब ऐसे क्लोज कर दूं, ऐसे क्लोज, तो बोला जा रहा है ए का पाठ्यांक क्या होगा, ए मतलब एमीटर, एमीटर का पाठ्यांक बताना। ओके, तो आप मुझे बताइए अगर इस सेल को मैं पूरी तरह से बंद कर दूं तो इस अमीटर का पाठ्यांक क्या होना चाहिए। तो बच्चों अमीटर का पाठ्यांक का मतलब है अमीटर में धारा, क्लियर है, पाठ्यांक वाला सवाल है। तो कैसे निकलेगा इस अमीटर का पाठ्यांक? तो कहना अगर मैं यहां से धारा आई बहाऊं तो धारा आई में से जितनी धारा अमीटर में जाएगी वही पाठ्यांक है। तो हम लोग पहले तो नेट रेजिस्टेंस निकाल लेना बच्चों, इसका नेट रेजिस्टेंस निकाल ले, कैसे निकलेगा नेट रेजिस्टेंस? कहना यहां से निकलने वाली धारा कुछ ऊपर चली जाएगी बच्चों, कुछ नीचे चली जाएगी, धारा बढ़ जाएगी, है ना। तो ये छह और ये छह, नीचे वाला छह ऊपर वाला छह समांतर हो जाएगा। तो बच्चों नीचे वाला छह और ऊपर वाला छह समांतर, तो इन दोनों का समांतर कितना हो जाएगा? तो अगर बराबर रेजिस्टेंस होते हैं तो समांतर हो जाता है छह बटे दो तीन, फिर तीन ओम ये भी है, तो धारा ऐसे जाके ऐसे बट के आएगी, तो छह और छह का समांतर तीन, तीन के साथ सीरीज बना देगा तो नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा छह ओम। बताओ अब नेट रेजिस्टेंस तुम्हारा छह ओम हो गया, तो बहने वाली धारा कितनी हो जाएगी? कह देना धारा हो जाएगी बैटरी का वोल्टेज बारह वोल्ट और नेट रेजिस्टेंस छह ओम, तो बारह बटे छह यानी दो एम्पियर की तुम्हारी धारा चली जाएगी। तो यहां से अगर तुम्हारी दो एम्पियर की धारा जाएगी, ये धारा दो एम्पियर की, ओके। तो बच्चों ऊपर और नीचे का रेजिस्टेंस समान है, ऊपर भी छह नीचे भी छह, धारा तो दो एम्पियर निकल रही बैटरी से, तो बैटरी से दो एम्पियर धारा निकली तो इसका मतलब एट एम्पियर ऊपर चला जाएगा, एट एम्पियर नीचे। तो जो अमीटर में जाएगा वही अमीटर का पाठ्यांक हो जाएगा, इसलिए अमीटर का पाठ्यांक एट एम्पियर हो जाएगा, क्योंकि अमीटर में जाने वाली धारा एट एम्पियर होगी, ऑप्शन नंबर बी के साथ। समझ में आया? बताओ, ठीक है सर जी मेरा पेन कोड गलत हो गया, मेरा डीवी मेडिकल हो गया। नहीं बच्चा ऐसा नहीं है, बात कर देंगे, एक छोटा सा एफिडेविट लगेगा बस सही हो जाएगा, है ना। तो आप ये वाला क्वेश्चन समझ में आया ना कैसे निकला? तो धारा का मान टोटल मैंने निकाला दो एम्पियर, एट नीचे एट ऊपर, इसलिए कह सकते हो मीटर की रीडिंग एट एम्पियर हो जाएगी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। ये तुम्हारा एनटीपीसी दो हज़ार बीस का सवाल है, कुछ मैंने बढ़िया सवाल भी लिए।
तबीयत खराब है क्या? अच्छा ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई सब लोग। श्रृंखला में प्रत्येक, श्रृंखला में प्रत्येक एक बटे चार ओम को उपयोग करके अधिकतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है। बताओ आप मुझे बताइए, अगर रेजिस्टेंस को मुझे जोड़कर अधिकतम प्रतिरोध बनाना है तो कैसे बनाना है? तो बच्चों ध्यान रखना, जब भी कभी आपको अधिकतम प्रतिरोध बनाना होता है तो हम लोगों को कौन सा कनेक्शन इस्तेमाल करना चाहिए? सीरीज। कौन सा? सीरीज। फिर मैंने आपको कई बार बताया है कि अगर मेरे पास चार रेजिस्टेंस है या फिर जितने भी रेजिस्टेंस है, अगर वो बराबर बराबर रेजिस्टेंस है तो बच्चों बराबर बराबर रेजिस्टेंस अगर सीरीज में जुड़ते हैं तो इनका नेट परिणामी हो जाता है एन इंटू आर। बताओ एन इंटू आर हो जाता है। तो आप एक बटे चार के चार प्रतिरोध है, तो बच्चों चार प्रतिरोध है, उनका मान एक बटे चार है, तो बताइए इनका जो अधिकतम परिणामी आएगा वो कितना आ जाएगा? सर एट ओम आ जाएगा। ये इस प्रश्न का सही आंसर है, एनटीपीसी 2020 में आया हुआ सवाल है। समझ में आ गया? ओके चलो आगे बढ़ा जाए। 12 कैसे आया? अरे 12 वोल्ट ये बैटरी दी रही ना, देखो 12 वोल्ट है, 12 वोल्ट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए ये वाला सवाल भी देखिए, ये तुम्हारा एनटीपीसी 2021 मॉर्निंग की शिफ्ट में आया हुआ सवाल है, बहुत प्यारा एकदम खूबसूरत सवाल है। बताइए आंसर क्या, सवाल क्या है? विभिन्न विद्युत सुरक्षा उपकरण में विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। आपको बताना है इनमें से कौन विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है, आंसर दीजिए। तो आपको ये बात पता है ना विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव क्या होता है। जब बच्चों जब किसी रेजिस्टेंस में, जब भी कभी किसी प्रतिरोध में कोई धारा बहती है तो उसके अंदर हीट उत्पन्न हो जाती है और उत्पन्न होने वाली हीट का फॉर्मूला होता है I square R into T, हरा। तो इसमें पता क्या होता है, इसमें ना विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट हो जाती है तुम्हारी ऊष्मीय ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट हो जाती है ऊष्मीय ऊर्जा में, और बच्चों इसी को हम लोग बोलते हैं धारा का ऊष्मीय प्रभाव। अच्छा, धारा के ऊष्मीय प्रभाव पे कौन कौन आधारित है? जहां जहां विद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। तो जैसे कि सबसे पहला हीटर, हीटर धारा का ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। हीटर के साथ साथ हमारा बल्ब धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। प्रेस धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। फिर मैंने कहा था लड़कियों के बाल सीधे करने वाले स्ट्रेटनर, यह भी धारा का ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। टोस्टर, टोस्टर पता ही नहीं पता सबको, बताइए टोस्टर पता ही नहीं पता है ना। इसके अलावा fuse wire, fuse wire, fuse wire, बच्चों ये सब हमारे धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं, क्योंकि इन सभी में हीट देने के बाद बच्चों क्या होता है, कह देना हीट, ए, सॉरी विद्युत ऊर्जा देने के बाद हीट उत्पन्न होती है। अब स्ट्रेटनर तो पता है ना पता, जब लड़कियों के बाल सीधे करने होते हैं तो वो लोग प्लट लगाती हैं और गर्म करने के बाद बालों में चिपका लेती हैं। टोस्टर, आजकल देखिए जो बड़े-बड़े लोग होते हैं वो लोग क्या करते हैं कि, ए, जल्दीबाजी के लिए टोस्टर रखे रहते हैं, टोस्ट को सेकते हैं, ब्रेड सेकते हैं, ब्रेड ऐसे डालेंगे, प्लट लगाएंगे, अचानक से ब्रेड उछल के बाहर आ जाएगी, सिकी हुई ब्रेड, उसे टोस्टर बोलते हैं, है ना। इसी तरीके से इलेक्ट्रिक केतली होती है। इलेक्ट्रिक केतली में क्या होता है कि आप बस दूध, चाय, पानी, पत्ती सब डाल दीजिए, खोल के वो बाहर आ जाएगा, इलेक्ट्रिक केतली जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर किसके साथ जाएगा, फ्यूज के साथ जाएगा बच्चों। फ्यूज जो होता है वो पिघल के काम करता है। अच्छा मैं आपसे कोई पूछूं फ्यूज, बहुत सारी बातें आपने सुनी होगी फ्यूज वायर के बारे में, बस मुझे एक क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए, फ्यूज जो है वो परिपथ के श्रेणी क्रम में लगाया जाता है कि समांतर में लगाया जाता है, जल्दी बताइए। परिपथ के सीरीज में लगाया जाता है कि समांतर में लगाया जाता है, ये कंफ्यूजन सबसे ज्यादा आता है फ्यूज के बारे में। हाँ, और बाकी तो तुम्हें सब पता होगा फ्यूज वायर के बारे में कि फ्यूज वायर एक सेनापति होता है जो खुद तो खत्म हो जाता है, मर जाता है, लेकिन अपने महाराज को बचा लेता है। बच्चों fuse wire PB plus SN, जिसको आप सोल्डर बोलते हो, उससे मिलकर बना होता है, ठीक है। बच्चों फ्यूज वायर की बात करते हैं तो इसका मतलब हमेशा ध्यान रखना, अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो बच्चों उसका उच्च प्रतिरोध होता है, फ्यूज वायर का उच्च प्रतिरोध होता है, और गलनांक कैसा होता है तो कह देना निम्न गलनांक होता है। उच्च प्रतिरोध निम्न गलनांक, यह होता है इसकी क्वालिटी। फ्यूज वायर की रेटिंग कई बार पूछी जाती है। फ्यूज वायर की जो रेटिंग होती है ना वो 10 एम्पियर से लेकर 20 एम्पियर के बीच होती है इसकी रेटिंग। ये रेटिंग इस बार पूछी रही थी एग्जाम में, ठीक है। अभी भी एक सवाल आया, फ्यूज वायर लगाया कैसे जाता है, सीरीज में कि समांतर में? यस, तो ध्यान रखना सीरीज में लगाया जाता है, श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। कैसे मैं बताता हूं। मान लीजिए किसी ने कहा नहीं सर सीरीज में नहीं समांतर में, ठीक है, लगा के देख लेते एक बार समांतर। जैसे कि मान लीजिए ये तुम्हारे पास रहा टीवी, हरा ध्यान सुनना, और इसके समांतर में तुमने एक फ्यूज वायर लगा दिया, इसके समांतर में क्या लगा दिया, फ्यूज। तो बच्चों फ्यूज का मतलब यह होता है कि जब धारा का मान अचानक से बढ़ जाए, आने वाली धारा अचानक से बढ़ जाए, तो ये अपने आप को मेल्ट करा के टीवी को बचा सके। तो बच्चों आने वाली धारा मान लीजिए अचानक से बढ़ गई, तो कुछ धारा यहां चली जाएगी, कुछ धारा यहां चली जाएगी, तो ये फ्यूज को तो पिघला देगी क्योंकि धारा बढ़ चुकी है, लेकिन टीवी में जाने वाली धारा को रोक नहीं पाएगी, जिसकी वजह से बेचारा टीवी भी खराब हो जाएगा। तो क्या आप ऐसा चाहते हो? नहीं सर, नहीं, हम लोग फ्यूज वायर को इसी के सीरीज में लगा दे ताकि टीवी तक ज्यादा धारा जाने से पहले फ्यूज वायर को पिघला सके।
बताइए, बात आपको क्लियर है ना? चलिए आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए आधुनिक विद्युत जनरेटर किस पर काम करते हैं? ये भी बड़ा कंफ्यूजन सवाल होता है। ऑनलाइन क्लास करने वाले स्टूडेंट, अच्छा अरे क्या बात कर रहा हो यार, सबके सबने सीरीज ही लगाया था, ठीक है, बताइए आंसर दीजिए। तो बोला जा रहा है आधुनिक विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पर काम करता है, यह भी तुम्हारा 2021 का सवाल है, देख लो बच्चों। जब भी कभी जनरेटर की बात करेगा कि विद्युत जनरेटर किस पर काम करता है, तो कह देना जनरेटर पे इस तरीके से आर्मेचर कुंडली होती है, आर्मेचर कॉइल होती है, और इस आर्मेचर कॉइल को एक चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है। सर इस आर्मेचर कॉइल को एक चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है बल लगा के। तो जब इसमें बल लगा के घुमाया जाता है ना, तो इसमें पैदा हो जाती है धारा। हाँ, तो जब किसी चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में घुमाते हैं तो उसमें धारा उत्पन्न हो जाती है, इसे बोलते हैं चुंबकीय प्रेरण। ध्यान रखना, इस रटना को बोलते हैं चुंबकीय प्रेरण। तो याद रखना जनरेटर किस पे काम करता है, चुंबकीय प्रेरण पे काम करता है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यस, मैग्नेटिक इंडक्शन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए क्वेश्चन नंबर पांचवा। अरे वाह, ये सवाल बहुत अच्छा है, आंसर दीजिए जल्दी से। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर भी करते रहो भाई, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए। आशीष, सुमन, वेरी गुड, गुरु सरन, क्या बात है, आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत ऊर्जा प्रणाली से संबंधित है? बच्चों ये तुम्हारा आरआरबी जेई 2018 सवाल है, तो आपको बताना है कि कौन सा सिद्धांत सौर ऊर्जा प्रणाली से संबंधित है। अच्छा कोई मुझे बताइए सोलर सेल क्या करते हैं, यानी सौर ऊर्जा में क्या होता है? बच्चों सौर ऊर्जा प्रणाली में ये जो प्रकाश ऊर्जा होती है, है प्रकाश ऊर्जा होती है, बताइए ये किसमें कन्वर्ट की जाती है? विद्युत ऊर्जा में। तो प्रकाश ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होना ही एक प्रभाव कहलाता है, उसे बोला जाता है फोटो इलेक्ट फोटोवोल्टेइक इफेक्ट, यानी प्रकाश voltaic effect. Okay, option number A. तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। और इसी के आधार पे एक सेल भी होता है, प्रकाश वोल्टेज सेल। हाँ हाँ, ऑप्शन नंबर ए। देखो लाइन से सबने प्रकाश विद्युत प्रभाव बताया, प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं हो रहा यार, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, प्रकाश वोल्टेज प्रभाव, प्रकाश ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होना, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलो तो समझ में आ गया ना, फोटोवोल्टाइक से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट अलग होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए। अब इसमें भी बहुत सारे लोग गलती करेंगे, थोड़ा सा ध्यान से समझना, फिर नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। पढ़िए भाई जल्दी से, बताइए उत्तर। चलिए क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को शेयर भी करते रहो।
निम्नलिखित में कौन सा उपकरण विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर आधारित होता है? तो बच्चों इन्होंने विद्युत चुंबकीय प्रेरण बोल दिया डायरेक्ट, तब तो हमारा आंसर ही सॉल्व हो जाएगा। आंसर किसके साथ जाएगा? जनरेटर के साथ जाएगा, जनरेटर के साथ जाएगा। जो भी जनरेटर होता है वो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है, इसीलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। हालांकि इंडक्शन की प्रभाव की खोज यानी विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज अगर कोई पूछे किस साइंटिस्ट ने की थी तो फिर आपको बताना है फैराडे। ठीक है, option number B. Next question देखिए, बताइए बताइए धारा को मापने के लिए हम लोग किस यंत्र का प्रयोग करते हैं?
सर आप नहीं खाएंगे?
एट दे दीजिए बस, दो नहीं एट।
हाँ अरे खाइए सर, ऐसे कैसे?
चलिए तो आप
सर यहीं पे समोसा खाएंगे आप लोगों के लिए,
थैंक यू सर,
यही खा लीजिए।
हाँ सर खा ले रहे वही। चलिए तो आप देखिए धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। बच्चों हमेशा याद रखना, जब भी कभी करंट की बात करते हैं, धारा की बात करते हैं, तो धारा मापी जाती है अमीटर से। लेकिन प्रश्न ये आता है कि भाई अमीटर होता क्या है, तो कह देना अमीटर किसी भी रेजिस्टेंस में धारा मापने का काम करता है, और अमीटर जो है परपथ के कैसा लगाया जाता है, सीरीज में। तो बच्चों रेजिस्टेंस के हमेशा सीरीज में लगाया जाता है अमीटर, समझो। फिर क्वेश्चन आएगा कि अमीटर का आइडियल रेजिस्टेंस कितना होता है, तो याद रखना अमीटर का आइडियल रेजिस्टेंस होता है जीरो। अच्छा अमीटर बनाते कैसे हैं बच्चों? अमीटर बनाने के लिए गैल्वेनोमीटर होता है पहले तो, और गैल्वेनोमीटर में समांतर क्रम में एक लो रेजिस्टेंस लगा देते हैं। बच्चों जब भी कभी समांतर क्रम में गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में एक निम्न प्रतिरोध यानी लो रेजिस्टेंस लगाते हैं तो याद रखना क्या बन जाता है, तो लो रेजिस्टेंस लगाने के बाद बन जाता है तुम्हारा अमीटर। तो अमीटर बनाने के लिए गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में लो रेजिस्टेंस लगाते हैं। कॉपी में नोट डाउन कर लेना इसको। तो आंसर तो तुम्हारा अमीटर के साथ जाएगा, बाकी ये सब बातें भी आपको याद होनी चाहिए। आगे बढ़ा जाए, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वोल्ट मीटर एक उपकरण होता है जो किसकी उपस्थिति का पता लगाता है। ये, ये 2021 में सवाल आया है, हर तरह के सवाल लिए हैं। मतलब मैंने लो लेवल से लेके हाई लेवल में दावा करता हूं 120 क्वेश्चन की पीडीएफ लगाने के बाद सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपके एग्जाम में बाहर चला जाए। चाहे आप वाली पीडीएफ को अभी टेलीग्राम में मैं डाल दूंगा, डाउनलोड करके देख लेना। तो वोल्ट मीटर क्या होता है? जैसे कि मेरे पास ये कोई रेजिस्टेंस है, अब इस रेजिस्टेंस के समांतर क्रम में वोल्ट मीटर हमेशा लगाया जाता है, प्रतिरोध के समांतर क्रम में हमेशा वोल्ट मीटर लगाते हैं हम लोग। और बच्चों वोल्ट मीटर क्या करता है सर? वोल्टेज बताता है, है ना। फिर वोल्ट मीटर का आदर्श प्रतिरोध कितना होता है? कह देना वोल्ट मीटर का आदर्श प्रतिरोध होता है इनफाइनाइट, इनफाइनाइट।
अब आप मुझे बताओ वोल्ट मीटर जो है कैसे बनता है? तो कह देना गैल्वेनोमीटर ले लो और गैल्वेनोमीटर के सीरीज में हाई रेजिस्टेंस लगा दो। गैल्वेनोमीटर के सीरीज में यानी श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध लगा दीजिए। तो बच्चों अगर गैल्वेनोमीटर के सीरीज में हमने उच्च प्रतिरोध लगा दिया तो मानी बात है सर ये क्या बना देगा, सर ये बना देगा तुम्हारा वोल्ट मीटर। तो दोनों में अंतर होता है भाई। वोल्ट मीटर में हमें प्रतिरोध को बढ़ाना होता है इसलिए श्रेणी क्रम में हाई हाई रेजिस्टेंस, और अमीटर में प्रतिरोध को जीरो करना होता है इसीलिए समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध। समझ में आ गया? ठीक है सर, एप्लीकेशन नहीं ओपन हो रहा, ओपन हो जाएगा दोस्त, मैं एक नंबर दे देता हूं, है ना। तो आंसर तो विभवांतर के साथ जाएगा, मैं एक नंबर दे देता हूं, आप जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए, अंठानवे जीरो सात इक्यानवे इकतीस चवालीस, इक्यानवे इकतीस चवालीस, इनको फोन कर लीजिए, कोई दिक्कत होगी, लॉगिन नहीं हो पा रहा होगा तो हो जाएगा, है ना। चलो आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे वाह बच्चों, ये वाला सवाल बड़ा खतरनाक है। एक्चुअली में ये वाला प्रश्न ना आपको कंफ्यूज करेगा, इसलिए थोड़ा ध्यान से बताना। और ये भी देखिए तुम्हारा उन्नीस एक दो हजार इक्कीस यानी एनटीपीसी में पूछा गया सवाल है, बताइए आंसर बताओ। हाँ, चालकता के बारे में पूछा जाए तो उल्टा बता दो, किसी परिपथ में धारा के प्रवाह की दिशा किस यंत्र से बताते हैं? इन्होंने धारा का मान नहीं पूछा, धारा का क्या पूछा है सर? धारा के प्रवाह की दिशा पूछी है कि बताइए किसके द्वारा नापते हैं, समझे? तो बच्चों धारा का अगर कोई मान पूछे तो धारा का मान जो है वो अमीटर बताता है, लेकिन धारा की दिशा कौन बताता है? कह देना धारा की दिशा बताता है गैल्वेनोमीटर। दिशा ऑप्शन में रहे या फिर प्रश्न में पूछा जाए धारा की उपस्थिति, तो धारा की उपस्थिति, धारा की दिशा ये कौन बताता है? गैल्वेनोमीटर बताता है। अच्छा, जेंटल बॉय डुड्डू, हाँ ये कह रहा है रियोस्टेट। बच्चों ये जो रियोस्टेट होता है ना, ये धारा नियंत्रक होता है। रियोस्टेट को बोलते हैं धारा नियंत्रक। कहीं पर भी धारा के मान को नियंत्रित करने के लिए धारा नियंत्रक यानी रियोस्टेट लगाया जाता है। पता है रियोस्टेट क्या होता है? रियोस्टेट का सिंबल इस तरीके से होता है, धारा मतलब प्रतिरोध और ऐसे, ये रियोस्टेट का सिंबल होता है। हम लोग स्टेप, इस पर एक पॉइंट होता है, टेप किया जाता है, टेप, टेप को आगे पीछे खिसकाकर प्रतिरोध को कम ज्यादा करते हैं और प्रतिरोध कम ज्यादा होने से धारा का मान कम ज्यादा हो जाता है। तो रियोस्टेट का मतलब होता है धारा नियंत्रक, और याद रखना ये इसका क्या होता है? प्रतीक होता है। ये क्या है बच्चों? ये इसका प्रतीक है। तो इसका सही आंसर जाएगा गैल्वेनोमीटर के साथ, ऑप्शन नंबर सी के साथ। समझ में आया ना? आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए प्रत्यावर्ती धारा को डीसी धारा में कौन कन्वर्ट करता है? और सर ये भी बताइए कहा है, सर ये भी तेईस एक दो हजार इक्कीस का सवाल है, बताइए आंसर।
बताओ। हाँ, वेरिएबल रेजिस्टेंस, आशीष दास, ये एकदम तुमने सही नाम लिया। रियोस्टेट का मतलब होता है वेरिएबल रेजिस्टेंस, एकदम सही है। प्रत्यावर्ती धारा को बदलने के लिए, और वो भी किसमें बदलना है, डिस्ट धारा में। बच्चों जो चीज एसी टू डीसी में बदलती है, ध्यान रखना, उसे हम लोग रेक्टिफायर कहते हैं। क्या बोलते हैं? रेक्टिफायर, है ना। और रेक्टिफायर का काम बताओ कौन करता है? कह देना रेक्टिफायर का काम करता है डायोड। कौन करता है? डायोड। तो बच्चों रेक्टिफायर वह डिवाइस होती है जो एसी करंट को किसमें कन्वर्ट कर देती है, डीसी करंट में कन्वर्ट कर देती है। सर इसे बोलते हैं रेक्टिफायर, बाकी सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए, ये सवाल जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर किसके साथ जाना चाहिए। फटाफट पढ़िए। हाँ बिल्कुल, हर तरह के मैंने क्वेश्चन लिए, हर तरह के, मतलब कठिन से कठिन, आसान से आसान, हर तरह के क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये सब तो अभी थोड़ा प्रीवियस ईयर चल रहा है। बोला जा रहा है an integrated circuit is commonly known as, बताइए जो हमारा इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, सर्किट होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? बच्चों इंटीग्रेटेड सर्किट जिसको आप लोग आईसी और आगे नाम देते हैं चिप, है ना। तो इंटीग्रेटेड सर्किट को हम लोग किस नाम से जानते हैं बच्चों? तो याद रखना इसे बोला जाता है चिप। हालांकि ये सर्किट डायोड से, ट्रायोड से, ट्रांजिस्टर सबसे मिलकर बनता है, लेकिन जनरली जो इसका नाम दिया जाता है वो बोला जाता है आईसी चिप। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? आईसी चिप, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहिए। ये बनी किसकी होती है? कह देना ये सिलिकॉन की बनी होती है, सिलिकॉन की। Option number C. Next question देखिए, ये लीजिए आंसर दीजिए। बनी होती है, देखो अगर ये पूछा जाता बनी किसकी होती है तो आईसी चिप ना ट्रांजिस्टर, डायोड, ट्रायोड, कई सारे छोटे छोटे लॉजिक गेट भी होते हैं, लेकिन जनरली नोन एज इन्होंने बोला है ना, तो हमें चिप बताना पड़ेगा आंसर। प्रतिरोध तीन तार तीन छह नौ ओम के हैं, समांतर में जुड़े, बताइए कुल प्रतिरोध कितना होना चाहिए? बच्चों तीन छह नौ समांतर में है, और जब भी कभी समांतर में होते हैं ना तो हम लोग उनको क्या करते हैं, उल्टा काटे जोड़ देते हैं। बताइए अगर हमने इनके उल्टा काटे जोड़ दिया तो मुझे नेट रेजिस्टेंस पता चल जाएगा। एलसीएम ले लीजिए तो तीन छह नौ का एलसीएम कितना हो जाएगा सर? सर अठारह, कह देना तीन छठा अठारह, छह तीन अठारह, नौ दूनी अठारह। लेकिन मुझे तो आर नेट चाहिए भाई, मुझे तो आर नेट चाहिए, तो कहना आर नेट चाहिए तो उल्टा कर दीजिए सर, अठारह ऊपर और छह तीन नौ दो ग्यारह नीचे, तो अठारह बटे ग्यारह इस प्रश्न का सही आंसर होगा, क्योंकि ये जोड़ा गया है समांतर में ऑप्शन नंबर बी के साथ। समझ में आ रहा है ना? कॉपी लेके बैठिए, मैं मैं आपको बता दूं, आप सब लोग कॉपी लेके बैठिए और आंसर देते रहिए भाई साहब, आप बहुत मजा आने वाला है, देख लीजिए ना। हाँ इंग्लिश मीडियम में भी है। यांत्रिक ऊर्जा को बताइए वैद्युत ऊर्जा में कौन कन्वर्ट करता है? अब देखो बहुत सारे नाम इन्होंने लिखे, मैं एक करके सारे नाम बता दूं, ये भी हमारा आया हुआ सवाल है। बैटरी, अगर मैं पूछूं बैटरी क्या काम करता है तो कह देना सर ये जो बैटरी है ना वो रसायन ऊर्जा को, यानी इसके अंदर जो रसायन भरा होता है उसे कन्वर्ट करता है वैद्युत ऊर्जा में, समझे?
फोटोसेल, सर फोटोसेल का भी लगभग वही काम होता है, बस ये प्रकाश ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करता है सर, वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, समझिए। डायनमो, बच्चों ये जो डायनमो है यही कन्वर्ट करता है यांत्रिक ऊर्जा को किसमें, कह देना ये कन्वर्ट करता है वैद्युत में, यांत्रिक को वैद्युत। लेकिन अगर मैं बात मोटर की करता हूं तो मोटर में ध्यान रखना वैद्युत ऊर्जा कन्वर्ट की जाती है किसमें, कह देना ये कन्वर्ट की जाती है तुम्हारी यांत्रिक ऊर्जा में। क्लियर है ना। अब इन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा उसको समझ लेते हैं। तो इन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि विद्युत ऊर्जा को आ यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा, हाँ, ये देखिए ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, डायनेमो के साथ जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये लीजिए, अरे वाह, अब इसी का हमारा अगला वाला पार्ट है। बताइए ये वाला क्वेश्चन भी देखिए कब पूछा गया बच्चों, ये भी तुम्हारा एनटीपीसी, हर तरह के क्वेश्चन मैंने उठा लिए, मतलब आसान से आसान कठिन से कठिन हर तरह के क्वेश्चन मिलेंगे दोस्त। क्वेश्चन पढ़िए, बताइए। जनरेटर एक ऐसा उपकरण होता है जो किसमें किसको परिवर्तित करता है। तो अभी अभी मैंने बताया ना, जनरेटर हो डायनेमो हो, सर ये क्या करता है सर, जनरेटर बाद में विद्युत ऊर्जा देता है, तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा बनाता है सर, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा बनाता है तुम्हारा जनरेटर। जनरेटर पूरा नाम लिख लेना, जनरेटर, ओके जनरेटर। विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा, सर विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा बनाता है तुम्हारा मोटर। ये देखो ऊष्मीय ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा की बात कर रहा है, ऊष्मा से यांत्रिक ऊर्जा, हाँ बच्चों ऊष्मा से यांत्रिक ऊर्जा बनाता है तुम्हारा इंजन। जितने भी हमारे इंजन होते हैं, IC engine, petrol engine, diesel engine, आप हीट ऊष्मा पेट्रोल जलाते हो ना, ऊष्मा से क्या बनाता है, अरे यांत्रिक ऊर्जा बनाता है इंजन। ऊष्मीय ऊर्जा के लिए विद्युत ऊर्जा, थर्मल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी से, इलेक्ट्रिकल एनर्जी से thermal energy, sir electrical energy से ऊष्मीय ऊर्जा, ये तो बहुत सारे डिवाइस है। यही तो धारा का ऊष्मीय प्रभाव होता है, यही तो धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं, जिसमें ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं सर, जिसमें क्या होता है, कह देना जिसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। ठीक है, <laughs> चलिए आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अरे वाह, ये तुम्हारा पूरा नाम पिछली बार पूछा गया था, इसलिए ध्यान से पढ़िए ना। बताइए सर जी आप नाश्ता कर लीजिए, हम लोग वेट कर लेंगे। अरे नाश्ता होता रहेगा दोस्त। बताइए एमसीबी का पूरा नाम क्या है? आप मुझे बताइए एमसीबी का पूरा नाम क्या है। पहले आप मुझे बताइए एमसीबी होता क्या। आपके घरों में देखा होगा अचानक से जब भारत सरकार वाले ज्यादा खुश हो जाते हैं, जैसे जब पानी वानी बरसता है तब देखो अचानक से हाई वोल्टेज आ जाता है। तो बच्चों जब अचानक से बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज आपके घरों में आता है तो आपके घरों की बिजली कह सकते हो या आपके घरों में लगे टीवी बल्ब सुरक्षित बनाए रखने के लिए हम लोग एमसीबी लगाते हैं। हाई वोल्टेज आने पर ही अपने आप गिर जाता है। तो बच्चों हाई वोल्टेज आने पर अपने आप गिर जाता है। तो एमसीबी का पूरा नाम होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर।
अरे ये सर्किट को क्या कर देता है, ब्रेक कर देता है, miniature circuit breaker. Option number eight के साथ। बताइए बात सबको क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सवाल बहुत बढ़िया, बताइए आंसर जल्दी से दीजिए, बताइए उत्तर क्या होना चाहिए। क्या बात है। अच्छा सब लोग तो समझ में आ रहा है, एक बार थम्स अप करके बता देना, थोड़ा स्पीड मेंटेन कीजिए। और जब एक परिपथ कई प्रतिरोधों को श्रृंखला में जोड़ा जाता है, जब एक परिपथ में कई प्रतिरोधों को देखो सीरीज में जोड़ा जाता है, श्रृंखला में जोड़ा जाता है ऐसे, तो आप बताइए प्रत्येक प्रतिरोध में क्या चीज समान हो जाएगी या विद्युत धारा के बारे में बोला जा रहा है। तो आप मुझे बताओ अगर ये सारे रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़े हैं तो सारे के सारे, सारे के सारे जो रेजिस्टेंस है, है ना, उनमें धारा का मान क्या हो जाएगा? कह देना सीरीज में जुड़े हैं सर, धारा का मान समान रहेगा, धारा का मान समान रहेगा। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता वोल्टेज के बारे में तो कह देना वोल्टेज सर बट जाता, जो वोल्टेज होता वो क्या हो जाता सर, वोल्टेज बट जाता। हाँ, option number B. Next question देखिए, ये ALP 2018 का सवाल है, कितना प्यारा सवाल है, बताइए जल्दी से आंसर। क्या बात है, आयरन, आशीष, रंजीत। अच्छा जितने बच्चे नए हैं एक बार थम्स अप करके बता दो, समझ में आ रहा है? सुनील, उज्जवल मंडल, उमंग, क्या बात है, आंसर दीजिए। एक वाहक का प्रतिरोध किसके विपरीत अनुपाती होता है? प्रतिरोध बोला जा रहा है कि किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है सर, रेजिस्टेंस किसके इनवर्सली, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो पहला है तापमान, प्रतिरोधकता, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, लंबाई। बच्चों तापमान के बारे में तो मैंने कई बार बताया है कि जब किसी चालक का तापमान यानी टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, तो बढ़ाने से बढ़ रहा है तो इनवर्सली कहां से हो रही है सर, सीधी बात है। अच्छा रेजिस्टेंस आर बराबर होता है रो इंटू एल बटे ए, बताइए होता है ना। आप मुझे बताइए इनवर्सली प्रोपोर्शनल कौन आ गया, तो कह देना रेजिस्टेंस प्रतिरोध के इनवर्सली प्रोपोर्शनल आ गया उसका एरिया, ठीक है। तो इसलिए इसका सही आंसर किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहिए, एरिया के साथ जाना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अच्छा बच्चों अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आती है, मेरे basic electricity का कंटेंट बढ़िया रहता है, तो आप बेसिक साइंस और इंजीनियर ड्राइंग का कोर्स ले सकते हैं। ये कोर्स सिर्फ और सिर्फ 399 में। इसके अलावा अगर आपने कहीं और से कोर्स ले रखा है और फिर भी आपको लेना है तो बच्चों 399 में भी 25% का डिस्काउंट हो जाएगा। और याद रखना है फ्री एक कोर्स आपको पड़ जाएगा मात्र और मात्र 300 रुपए में, अगर आपने कहीं और से ले रखा है। जब भी कभी माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप ये कोर्स लेने जाएंगे तो वहां पर ये डिस्काउंट पाने के लिए आपको एक कूपन कोड लगाना पड़ेगा, वो कूपन कोड होगा योडी टेन, कैपिटल में योडी टेन, ध्यान रखिएगा योडी टेन कैपिटल में, ठीक है। चलो तो और ये नंबर लिखे हुए हैं, कोई डाउट हो तो आप इन नंबर पे फोन कर लेना। और मैं फिर से बता दूं, अभी मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा, सोल्यूशन डेट वाइज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये वाला सवाल देखिए, आरआरबी जेई 2016 का सवाल है।
एक विद्युत प्रवाह आई और प्रतिरोध के माध्यम से प्रवाह होता है। एक स्रोत प्रतिरोध के पार वी संभावित अंतर को बनाए रखने के लिए समय टी में स्रोत की गई ऊर्जा के बारे में पूछ रहा है। अब बच्चों ये सवाल ना बड़ा सही है, हालांकि इन्होंने ए, मैंने सही कराया था लेकिन इन्होंने सही नहीं किया। एक आंसर जो है ना यहां पर आप लोग करंट आई कर लेना, यहां पर करंट आई कर लेना, यहां पर करंट आई। ओके, अब बड़े ध्यान से सुनना सर, स्मार्ट बोर्ड की तरह केमिस्ट्री और बायोलॉजी, हाँ बहुत जल्दी आएगी सोनू कुमार, हाँ बहुत जल्दी आएगी। देखो तो बच्चों इन्होंने क्या पूछा है, इन्होंने ऊर्जा पूछी है। सबसे पहले ये सोचो, मैं आपको पहले बता दूं, जब भी कभी इलेक्ट्रिसिटी में पावर पूछी जाती है तो वोल्टेज इंटू करंट होता है, समझिए। लेकिन जब भी कभी ऊर्जा या ऊष्मा पूछी जाती है तो V into I into T होता है। तो दोनों में बड़ा कंफ्यूज होते हैं, इसलिए कंफ्यूजन मत रखिएगा। कैसे बहुत सारे बच्चे जल्दीबाजी में इसका आंसर बी देंगे, लेकिन बी आंसर नहीं सही है, इसका आंसर सही होगा सी, वी आई टी। बताओ तो ये तुम्हारा पावर होती है और पावर का मात्रक होता है बच्चों वाट। और इन्होंने पूछा है ऊर्जा, और ऊर्जा का मतलब हीट, ऊर्जा एक ही बात है, और इसका मात्रक होता है तुम्हारा जूल। समझ में आया कि नहीं आया? इसीलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहिए। हाँ ठीक है, चलो आगे बढ़े। क्वेश्चन नंबर जल्दी से देखेंगे 19 नंबर, पढ़िए जल्दी से, बताइए, बताओ। तो बच्चों ये सवाल ग्रुप डी 2016 का सवाल है। सवाल क्या है, एक चालक का प्रतिरोध दुगना है। बच्चों इन्होंने कहा है कि रेजिस्टेंस को आप डबल कर दो, रेजिस्टेंस को आप क्या कर दो सर, रेजिस्टेंस को आप कर दो डबल, रेजिस्टेंस को डबल कर दो, है ना। तो बच्चों यहां रेजिस्टेंस को डबल किया जा रहा है, तो बोला जा रहा है कि बताइए विद्युत प्रवाह में आधा हो जाता है, यानी धारा आधी हो जाती है, तो धारा कैसे आधी हो जाती है ये मुझे बताइए। रेजिस्टेंस को डबल करने से धारा कैसे आधी हो जाती है, फॉर्मूला पूछा गया। तो आपको पता है कि यहां पर आई बराबर फॉर्मूला क्या होता है सर, V बटे आर होता है। रेजिस्टेंस डबल धारा आधी, रेजिस्टेंस डबल धारा आधी, ठीक है। तो आंसर किसके साथ जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी के साथ। अच्छा मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, अरे आपकी इजाजत हो तो क्वेश्चन पूछूं, बहुत बढ़िया सवाल है। हाँ इस बार ग्रुप डी में आया हुआ सवाल था कि यदि हम वोल्टेज को तीन गुना कर दें, वोल्टेज को तीन गुना कर दें तो बताइए उसका प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा, बताइए जल्दी से। यदि किसी सर्किट में वोल्टेज को तीन गुना कर दे तो बताइए उसका प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा और धारा कितनी गुनी हो जाएगी, जल्दी बताइए। वोल्टेज को तीन गुना कर देने से प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा, धारा कितनी गुनी हो जाएगी। मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा, देखते कितने लोग सही आंसर देते हैं, बताइए। और गलती करो देख लेना चाहे।
आह, दोनों बताइए, सिंगल नहीं। वोल्टेज तो तीन गुना करने से बताइए प्रतिरोध कितने गुना होगा और धारा कितने गुनी होगी। जल्दी से मुझे इसका आंसर चाहिए। देखिए कितने गजब गजब के आंसर आएंगे। अच्छा, दोनों तीन तीन गुने होंगे या इनमें से कोई एक होगा तीन गुना? हाँ हाँ देखिए, अरे मुझे बताओ भाई, वोल्टेज तो तीन गुना किया तो धारा कितनी गुनी होगी और रेजिस्टेंस कितने गुना होगा? धारा एक बटे तीन। चलिए, तो आप में से ज्यादातर लोग तीन तीन चिल्ला रहे हैं, लेकिन मैं तीन तीन का मतलब नहीं समझ पा रहा हूं कि कौन तीन गुना होगा, कौन तीन गुना होगा, ठीक है। अच्छा, दोनों तीन तीन गुना, देखो जयंत भाई साहब कह रहे हैं दोनों। जयंत मुझे ये बताओ, V बराबर होता है I इंटू आर। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि धारा भी तीन गुनी हो जाएगी और प्रतिरोध भी तीन गुना होगा। तो मैंने कहा ठीक है सर, धारा को तीन गुना कर देते हैं, प्रतिरोध को भी तीन गुना कर देते हैं, तो इसका मतलब वोल्टेज कितने गुना हो जाएगा फिर? वोल्टेज तो तीन तिरका नौ गुना हो गया। हाँ, वोल्टेज तो नौ गुना हो गया। कहां वोल्टेज नौ गुना हुआ है बताइए? वोल्टेज कहां नौ गुना हुआ है? अच्छा, एक भाई साहब कह रहे हैं, जैसे अंकिता कह रही है तीन गुना एक बटे तीन। अंकिता ने कहा कि धारा तुम्हारी तीन गुनी होगी और प्रतिरोध एक बटे तीन गुना होगा। तो अगर अंकिता धारा तीन गुनी हो गई, प्रतिरोध एक बटे तीन हो गई, तो इनका मल्टीप्लाई वन हो जाएगा, तो धारा तो एक गुना हुई, लेकिन धारा तो, तो कितने गुना करना था? तीन गुना। वोल्टेज तो तीन गुना करना था। देखो अभी भी उत्तर नहीं आया। मैंने एकदम सिंपल सवाल पूछा कि अगर वोल्टेज तीन गुना कर दे तो प्रतिरोध कितने गुना होगा, धारा कितनी गुनी होगी? अरे सोचो भाई सोचो, किसको कितने गुना करना है। अच्छा आधा आधा दे दे क्या? तीन गुना करना है तो डेढ़ से दे दे, डेढ़ से दे दे। हाँ। आशीष दास कह रहा रेजिस्टेंस तीन गुना होगा, तो धारा बताओ कितनी गुनी होगी? एक कह रहा धारा नौ गुनी होगी, धारा नौ गुनी कर दो लो है तो नौ तीन सत्ताईस गुना हो जाएगा। फॉर्मूला V बराबर I R है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको लॉजिक बताता हूं। बच्चों हमेशा इस बात को याद रखना, जब ओम ने अपना ये नियम दिया था, भाई ओम ना, ओम की आत्मा तो ना थोड़ा शांति मिलेगी भाई। हाँ, भाई ये बताओ तुम लोग कोई ढंग से ओम का नियम इसका मतलब पढ़ा नहीं, ठीक है। सुनो इधर इधर सुनिए। अच्छा एक लोग और महान, उन्होंने धारा को नौ गुना कर दिया और प्रतिरोध को एक बटे तीन कह दिया, कह दिया नौ और एक बटे तीन का मल्टीप्लाई तीन गुना। अरे मैं कहता हूं कि तुमने नौ और तीन क्यों कहा, एक बटे तीन क्यों कहा, सत्ताईस और एक बटे नौ क्यों नहीं कहा, तब भी तो तीन गुना हो गया। लो मैं तो कह रहा हूं 27 और एक बटे नौ क्यों कहा? अरे मैं कह रहा हूं यहां पर तुमने ए 25 या 125 और यहां पर जो है क्या बोलते हैं तीन गुना नहीं होगा, चलो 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 तीन गुना इसका बना लेते हैं, अठारह तीन चौवन, यहां चौवन कर दो, यहां एक बटे अठारह कर दो, लो तब भी तीन, कुछ भी लॉजिक लगा रहे हो भाई। अब मैं आपको सही कॉन्सेप्ट बता दूं, समझ में आ जाना कहां आपके कॉन्सेप्ट में गड़बड़ी होती है। अभी ग्रुप डी में आया हुआ सवाल था ये। सुनो, ओम ने जब अपना नियम दिया था तो ओम चचा ने हमारे ये कहा था कि सर देखो जब भी कभी किसी तार में, किसी भी तार में आप वोल्टेज अप्लाई करते हो तो उसमें क्या बहने लगती है बच्चों, तो उसमें बहने लगती है धारा। ये किसने कहा था? ये ओम चचा ने कहा था हमारे। लेकिन इसका जो रेजिस्टेंस आर होता है ना, ये नहीं बदलता भाई, वोल्टेज समानुपाती करंट आता है, फिर यहां एक कांस्टेंट आता है, वो कांस्टेंट होता है आर, तो यहां पर आर कैसा होता है? कांस्टेंट। समझ में आया? तो इसका मतलब वोल्टेज बदलने से क्या बदलेगा सर? वोल्टेज बदलने से बदलेगा धारा, वोल्टेज बदलने से धारा बदलेगी, धारा बदलने से वोल्टेज बदलेगा, लेकिन प्रतिरोध पे फर्क नहीं आएगा मेरे भाई। हाँ बिल्कुल, यही तो मैं समझाना चाह रहा हूं। तो जब तुमने वोल्टेज को तीन गुना किया तो धारा तुम्हारी तीन गुनी होगी, जिसकी वजह से वोल्टेज तुम्हारा तीन गुना है। लेकिन रेजिस्टेंस कैसा रहेगा सर? रेजिस्टेंस रहेगा कांस्टेंट, है ना। तो बच्चों रेजिस्टेंस तुम्हारा रहेगा कांस्टेंट, वो तीन गुना चार गुना नहीं, एक गुना। और धारा कितनी गुनी हो जाएगी सर? धारा हो जाएगी तीन गुनी। बताइए, हाँ बताओ, ईमानदारी के साथ बताइए सब लोग, आपको ये बात पता थी कि नहीं पता थी? पता रही थी, झूठ बोल रहे हो है कि नहीं? तो था ना बढ़िया कॉन्सेप्ट। चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, याला देखिए, ये भी तुम्हारा ग्रुप डी 2016 में पूछा गया सवाल है, और ऐसे सवाल तो आप डायरेक्ट उड़ाओगे, डायरेक्ट। बताओ, दो समान प्रतिरोध, प्रत्येक का प्रतिरोध 10 ओम है, समांतर में जोड़े गए, मतलब मेरे पास दो रेजिस्टेंस है और प्रत्येक का 10 ओम है, और इनको हमने कैसे जोड़ा है सर? इनको जोड़ा है समांतर में। फिर बोलो समांतर श्रेणी, समांतर में जुड़े, यह संयोजन वास्तव में तीसरे प्रतिरोध के साथ श्रेणी में जुड़ा हुआ है। ये देखो तीसरे प्रतिरोध के साथ श्रेणी में, तीसरा प्रतिरोध भी तुम्हारा 10 ओम है, ये शुरुआत वाले दोनों प्रतिरोध भी 10 ओम 10 ओम है। तुमसे बोला जा रहा है कि इनके बीच में आपको संयोजन का कुल प्रतिरोध, समतुल्य प्रतिरोध बताना है। बताइए आंसर। ठीक है, <laughs> देखिए लाइन से आंसर आ गया, बिल्कुल एकदम सही कह रहा हूं बच्चों। ये 10 और 10 समांतर में, तो इन दोनों का परिणामी हो जाएगा 5, छोटी समांतर में 5 और 10 के साथ सीरीज जुड़ा हुआ है तो 5 और 10 का सीरीज हो जाएगा तुम्हारा 15। ये सब चीजें डायरेक्ट निकालना सीख लो, अगर आपको डायरेक्ट नहीं आती इसका मतलब आपका पेपर छूटने वाला है। अब या तो डायरेक्ट निकालना सीख लीजिए, या तो आप अपने एग्जाम में पेपर छोड़ने के लिए एकदम तैयार रहिए। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। 18 वोल्ट खाली जगह इंटू तीन ओम। अब इसमें आपको कंफ्यूजन हो रहा बहुत ज्यादा, आंसर दीजिए।
क्या बात है Suman Yaduvanshi, very good very good. थोड़ा एक बार सेशन को लाइक वाइक करते रहिए भाई, और जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार पहले शेयर कर दो फटाफट। ठीक है, बताइए। बोला जा रहा है कि 18 वोल्ट खाली जगह और फिर ओम लिखा है, है ना, यानी ओम है, इसका मतलब V बराबर कहीं ना कहीं I इंटू आर लगाना है सर, V बराबर I इंटू आर लगाना है भाई। V है 18 वोल्ट, V का मतलब वोल्ट होता है, ये है तुम्हारा 3 ओम। तो बच्चों अगर ये 3 ओम हो गया तो बीच में कितना आ जाएगा सर, बीच में 6 एम्पियर होगा, तभी तो 6 और 3 का मल्टीप्लाई 18। देखो तो आंसर किसके साथ जाना चाहिए, सब जगह 6 तो है, लेकिन सही आंसर होगा तुम्हारा 6 एम्पियर के साथ, 6 एम्पियर के साथ, ऑप्शन नंबर बी के साथ। हाँ था बढ़िया सवाल था ना, तो जूल वूल नहीं, 6 एम्पियर इसका सही आंसर है। चलिए ये वाला सवाल देखिए, और खतरनाक सवाल, आप लोगों में से ज्यादातर लोग इसको गलत करेंगे। अच्छा जितने बच्चे नए हैं आप सब लोगों को बातें समझ में आ रही नहीं आ रही? देखो मेरे पास दवाई है, विश्वास मानिए मेरा गला उतना अच्छा नहीं है लेकिन मैं फिर भी क्लास ले रहा हूं। एक विद्युत धारा एक सर्किट में प्रवाह करने में सक्षम बनाता है, मतलब विद्युत धारा को कैसे फ्लो कराया जाता है। तो मैं आपको बताता हूं विद्युत धारा कैसे फ्लो कराई जाती है। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास ये कोई वायर है बच्चों, ये वायर के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फिर जब इस वायर में हम विद्युत क्षेत्र लगाते हैं, यानी एक सिरा पॉजिटिव दूसरा सिरा नेगेटिव, तो बच्चों इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन मतलब माइनस, तो वो पॉजिटिव चार्ज की ओर भागने लगते हैं, इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज की ओर भागने लगते हैं। और बच्चों इसके विपरीत दिशा में बताइए क्या बह जाती है, धारा। तो धारा का जो बहाव होता है ना वो किसकी वजह से होता है, कह देना वो होता है तुम्हारा इलेक्ट्रॉन की वजह से। किसकी वजह से, इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से। और इलेक्ट्रॉन के फ्लो के अपोजिट धारा का बहना होता है। हाँ बिल्कुल आप फ्री इलेक्ट्रॉन कह सकते हो, ये बात एकदम सही है, है ना। Option number D. Next question देखिए, बताइए 240 वोल्ट, थोड़ा यहां देखो क्वेश्चन में ना कंफ्यूजन ये कि ये संतावन नंबर, नंबरिंग थोड़ा सा गलत हो गया है, है ना, ये कहीं और होना चाहिए था, कोई बात नहीं, हम सवाल को सॉल्व कर लेते हैं। 240 वोल्ट की घरेलू विद्युत सप्लाई में 60 वाट का बल्ब जलाने के लिए कितनी धारा बहनी होगी, धारा का मान बताना है, है ना। ओके, तो यहां पर इन्होंने पावर दिया है, वोल्टेज दिया है, धारा पूछ रहा है, तो इसका मतलब पावर का एक सिंपल सा फॉर्मूला लगा दीजिए, वोल्टेज इनटू करंट। ये देखिए पावर तुम्हें 60 वाट लानी है, वोल्टेज तुम्हारा 240 है, तो जल्दी बताइए अगर मैं पूछूं यहां पर धारा कितनी हो जानी चाहिए, तो करंट आई का मान यहां से फटाफट निकाला जा सकता है एक बटे चार, और एक बटे चार का मतलब कितना होता है 0.25 एम्पियर। ये सवाल का सही उत्तर होगा 0.25 एम्पियर।
ओके, तो आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहिए। समझ में आ रहा है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए, ये सवाल बढ़िया है, आंसर दीजिए जल्दी से। हाँ पॉइंट टू फाइव है, क्या बात है सुमन जेंटल बॉय। अच्छा सब लोग कमेंट करो, एक ही लोग कमेंट कर रहा है बार बार, सबके सब लोग कमेंट कीजिए। यदि एक सेकेंड में किसी संवाहक द्वारा अनुप्रस्थ काट से दो कूलाम का आवेश निकलता है, अब थोड़ा लैंग्वेज पढ़ना नहीं तो गलत हो जाएगा। तो क्या बोला गया है, एक सेकेंड में कितने कूलाम का आवेश निकलता है? सर एक सेकेंड में दो कूलाम का आवेश निकलता है, दो कूलाम का। तो बताइए कितनी धारा बहेगी। ये तुम्हारा एनटीपीसी 2016 का सवाल है, ठीक है। तो बच्चों एक बात बताइए, यहां से अगर मैं करंट आई पूछूं तो करंट आई बराबर हो जाएगा आवेश बटे टी, और बच्चों आवेश बटे टी किया जाएगा तो दो बटे एट, यानी कितना एम्पियर हो जाएगा, दो एम्पियर हो जाएगा, दो एम्पियर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए, बी वाले उत्तर के साथ जाना चाहिए। अच्छा यहां पर एक छोटा सा पॉइंट आपको याद होना चाहिए, पॉइंट ये याद होना चाहिए कि एक कूलाम आवेश के लिए अगर मुझे एक कूलाम आवेश फ्लो कराना है, एक कूलाम आवेश, तो एक कूलाम आवेश के लिए कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो कराने होते हैं? तो बच्चों एक कूलाम आवेश के लिए 6.25 गुणे दस की पावर 18 इतने इलेक्ट्रॉन का फ्लो चाहिए होता है। याद रखना, कॉपी में नोट डाउन कर लेना। एक कूलाम आवेश के लिए 6.25 गुणे दस की पावर 18 इतने इलेक्ट्रॉन का फ्लो कराना होता है। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, बताइए उत्तर 24 नंबर पढ़िए, आंसर दीजिए। पदार्थ की भौतिक राशि जो संख्यात्मक रूप से उसी पदार्थ से बने एक मीटर लंबे और एक वर्ग मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले छड़ के प्रतिरोध के बराबर होती है, उस भौतिक राशि का आपको मुझे नाम बताना है, बताइए। हाँ जयंत एकदम सही बता रहा है दोस्त, जयंत एकदम सही है, है ना। तो बच्चों एक बात मुझे बताइए, आपको पता है रो बराबर क्या होता है? कह देना रो बराबर होता है आर इंटू ए बटे एल। ध्यान से सुनना, रो बराबर आर इंटू ए बटे एल होता है। ए तुम्हारा वन मीटर पर स्क्वायर है और लंबाई तुम्हारी वन मीटर है, तो इसका मतलब यह हुआ कि जो भी हमारी रेजिस्टिविटी होगी वो आर के बराबर होगा। अब इन्होंने बोला भी तो यही लैंग्वेज है कि पदार्थ की वह भौतिक राशि जो संख्यात्मक रूप से उसी पदार्थ से बने एक मीटर लंबे एक वर्ग मीटर और स्क्वायर वाले प्रतिरोध के बराबर होगा, प्रतिरोध के बराबर होगा। तो हमें प्रतिरोध के बराबर कहना है, यानी बात हो रही है इस भौतिक राशि की। तो बच्चों जब बात इस भौतिक राशि की हो रही है, इसीलिए इसका आंसर जाएगा रेजिस्टिविटी के साथ, यानी ऑप्शन नंबर सी के साथ। लैंग्वेज पढ़ो रे, नहीं तो कुछ लोग इसका आंसर प्रतिरोध दे देंगे, डी, डी नहीं है, है ना। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन।
आहा, ये सवाल देखिए, ये तुम्हारा ग्रुप डी 2016 का सवाल है, डायरेक्ट लग जाएगा। बताइए आंसर क्या होना चाहिए। हाँ हाँ आंसर दीजिए। दो ओम के चार प्रतिरोध समांतर में जुड़े हैं। मैं आपको पहले बता दूं, बहुत सारे प्रतिरोध अगर समांतर में जुड़ते हैं और जिनके मान आपस में बराबर होते हैं, मान लीजिए ढेर सारे प्रतिरोध, ढेर सारे प्रतिरोध कैसे जुड़े हैं बच्चों? सर ढेर सारे प्रतिरोध समांतर में जुड़े हैं लेकिन उनकी वैल्यू बराबर है। तो याद रखना, अगर ढेर सारे प्रतिरोध समांतर में जुड़े होते हैं और इनकी वैल्यू बराबर होती है तो नेट रेजिस्टेंस उसका आर बाई एन होता है, आर बाई एन। तो बताइए यहां नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? तो कह देना आर इसका दो ओम है, दो ओम के चार प्रतिरोध, दो ओम इसका आर है, संख्या चार है, दो ओम बटे चार, यानी आंसर हो जाएगा एक बटे दो ओम के साथ। ठीक है, तो प्रतिरोध तुम्हारा कितना है सर? प्रतिरोध का मान दो ओम है, संख्या चार है, संख्या चार है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। ठीक है, तो बच्चों मैं फिर से बता दूं, जो भी बच्चे नए जुड़े हैं आप बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग का कोर्स एप्लीकेशन पे ले सकते हैं। याद रखिएगा, फिर से मैं आपको एप्लीकेशन का नाम बता दूं, माई पाठशाला, ये प्ले स्टोर से मिल जाएगा माई पाठशाला, वहां पर कोर्स ले लीजिए क्योंकि कंप्लीट बैच। और मैं बताऊंगा कभी इसके फीचर क्या है, आज थोड़ा मुझे जल्दी लगाना है, बस कूपन कोड योडी टेन लगाइए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, बताइए उत्तर, आंसर दीजिए। दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक दूसरे के साथ क्रमवार तरीके से जोड़ते हैं। अब देखो, अगर दो या दो से अधिक प्रतिरोध, ये भी 2016 का सवाल है, दो या दो से अधिक प्रतिरोध क्रमवार तरीके से जुड़ जाए, यानी पहला प्रतिरोध फिर दूसरा फिर दूसरा। देखो अगर दो या दो से अधिक प्रतिरोध क्रमवार तरीके से जुड़ जाते हैं, एक दूसरे से लगातार जुड़ जाते हैं, तो बताइए ऐसे कनेक्शन को क्या कहते हैं? तो याद रखना बच्चों, ऐसे कनेक्शन को बोलते हैं सीरीज कनेक्शन। और सीरीज कनेक्शन की खास बात पता है क्या होती है? ध्यान रखना, ये सीरीज कनेक्शन का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल होते हैं झालरों में लगे बल्ब। अरे दिवाली में जो झालर आती है ना, तो ध्यान रखना उसके जो बल्ब होते हैं वो सब किसमें लगे होते हैं? सीरीज में। एक बल्ब फ्यूज तो पूरा कनेक्शन बिठार हरा। Option number B. Next question देखिए, आंसर दीजिए 27वां नंबर, बोलिए, यदि 3 एम्पियर की धारा 1 मिनट के लिए प्रवाहित होती है तो इतने समय में बताओ कितना आवेश प्रवाहित होगा? आंसर दीजिए, कितना आवेश प्रवाहित होगा? तो बच्चों इस बार जो है ना, इन्होंने आवेश Q का मान पूछा है, तो I बराबर बताइए क्या होता है? Q बटे T होता है ना। अगर मैं Q बराबर पूछूं तो I इंटू टी ये हो जाएगा। बताओ, धारा का मान 3 एम्पियर है, लेकिन समय T का मान जो है 1 मिनट है, और बच्चों 1 मिनट का मतलब होता है 60 सेकेंड। बताओ तो आंसर किसके साथ जाने वाला है? सर आंसर जाएगा इसका 180 कूलाम के साथ। ये इस सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी के साथ। समझ में आया?
हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। ये सवाल बढ़िया, ये तुम्हारा ग्रुप डी 2016 में आया हुआ सवाल है, पढ़िए जल्दी से बताइए उत्तर, आंसर दीजिए। क्या बात है, विद्युत स्विच की मरम्मत के लिए इलेक्ट्रीशियन को रबड़ के दस्ताने पहनने की सलाह क्यों दी जाती है? देखो आपके घरों में जो कुछ भी, जो भी इलेक्ट्रीशियन होते हैं, हम लोग हमेशा जो है ना बोलते हैं कि आप रबड़ के दस्ताने पहन लो। उसका सबसे बड़ा रीजन ये नहीं होता है कि रबड़ के दस्ताने उनके फेवरेट होते हैं, हैं पहनने के बाद जो है पैसा ज्यादा मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। रबड़ के दस्ताने क्या होते हैं ना, वो विद्युत के कुचालक होते हैं बच्चों, और कुचालक होने की वजह से ही, कुचालक होने की वजह से ही उनको झटके नहीं लगते बिजली के। इसीलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए, झटकों से बचने के लिए ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे वाह, ये भी सवाल आया था, बड़ा कंफ्यूजन सवाल रहेगा, थोड़ा देखिए, बताइए उत्तर। Yes very good, Jayant, Virendra, Sanjan, crazy, Ashish, Suman, Vishwas, Dastak, क्या बात है, पागल लड़का, पागल लड़का जा रहा है। सर मुझे आपसे कॉल में एडवाइस लेनी है, नंबर अभी मैं दिया था उस पर कॉल कर लेना। एक विद्युत उपकरण में व्यय होने वाली विद्युत ऊर्जा किन दो कारकों पर निर्भर करती है? मतलब कोई भी आप डिवाइस ले लो, उसमें जो ऊर्जा खर्च होती है वो किन दो कारकों पर निर्भर करती है। तो मान लीजिए आप लोग मार्केट से एक बल्ब लेके आए, मान लीजिए मेरे पास ये बल्ब है, और बच्चों ये बल्ब है 100 वाट का, तो ये जो 100 वाट होता है बच्चों, ये उसकी रेटिंग होती है, ध्यान रखना ये क्या होती है, उस बल्ब की रेटिंग। ठीक है, तो 100 वाट का बल्ब या 50 वाट का बल्ब है, इससे आपको पता चलेगा कितनी ऊर्जा खर्च हो रही है, और इस बल्ब को कितनी देर तक उपयोग कर रहे हो, यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा। तो उपकरण की शक्ति और इसके उपयोग करने के समय पर, उपकरण की शक्ति और इसके उपयोग करने के समय पर, यही वो फैक्टर होता है जो बताएगा कि हाँ भाई कितनी ऊर्जा खर्च हो रही है। ठीक है, बाकी वोल्टेज धारा से कोई मतलब नहीं होता, मैं बता दूं, यहां शक्ति रेटिंग तो सही है लेकिन ताप नहीं सही है, और यहां ऊर्जा सही नहीं है। तो इसके उपयोग करने के समय पर और बच्चों इसकी रेटिंग पर, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए इनमें से कौन सी वो अधातु है, क्वेश्चन नंबर 30, जो विद्युत की सुचालक है? बताओ विद्युत की सुचालक कौन सी अधातु है? हाँ हाँ, विद्युत की सुचालक वाली आपको अधातु बतानी है। देखो ब्रोमीन अधातु तो होती है, लेकिन ये लिक्विड में अधातु होते हैं। कई बार वो क्वेश्चन आता है ना, लिक्विड में अधातु बताइए केमिस्ट्री में। अब ध्यान से सुनना, जितनी भी अधातु होती है वो विद्युत की कुचालक होती है, नॉन कंडक्टर होती है। लेकिन ग्रेफाइट अकेले एक सिंगल ऐसी अधातु है, सिंगल एक ऐसी अधातु है जो विद्युत की सुचालक होती है, कंडक्टर होती है। याद रखना ग्रेफाइट जो है ना विद्युत की कंडक्टर होती है, ऑप्शन नंबर सी के साथ।
ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए उत्तर। अरे वाह, ये सवाल बढ़िया है, आंसर दीजिए जल्दी से। इकतीस नंबर एनटीपीसी दो हजार सोलह में आया हुआ सवाल है। हर तरह के सवाल लिए मैंने भाई, हर तरह के मतलब हर तरह के, मजा आ जाएगा, देख लीजिएगा। आपको अभी ऐसा लगा होगा सवाल बहुत आसान है, अभी जब मेरी सीट के आगे वाले सवाल सॉल्व करोगे ना तब आपको पता चलेगा। एक विद्युत हीटर दो किलोवाट रेटेड है, विद्युत ऊर्जा का मूल्य चार रुपए प्रति किलोवाट है। किलोवाट नहीं होता, किलोवाट आवर होता है। और देखो इंग्लिश में भी लिखा हुआ है किलोवाट आवर। हीटर का तीन घंटे का उपयोग करने पर बताइए कितना मूल्य होगा। तो बच्चों एक बात बताइए, पहले से ही इसकी रेटिंग दो किलोवाट में दी है और आपने अगर तीन घंटे इस्तेमाल कर दिया तो तीन घंटे से मल्टीप्लाई कर दीजिए। बताओ हमने किलोवाट और घंटे का डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया तो यहां पर कितना आ जाएगा, तीन दूनी छह और आगे हो जाएगा किलोवाट आवर। बताओ क्लियर है? तो आपका छह किलोवाट आवर हो गया। अच्छा एक किलोवाट आवर का कितना पैसा सर, एक किलोवाट आवर का है चार रुपया, तो छह किलोवाट आवर का कितना हो जाएगा, छह गुणे चार यानी चौबीस रुपया। ठीक है, तो आंसर किसके साथ जाएगा, चौबीस रुपये के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अरे वाह, ये सवाल बहुत प्यारा एकदम खूबसूरत सवाल है, मजा आ जाएगा भाई ये वाले सवाल में। थोड़ा सा समय लगेगा आप लोगों को, मुझे भी समय लगेगा आपको समझाने में, मुझे तो आंसर याद है भाई, आपको समझाने में समय लगेगा। हम्म, आंसर दीजिए। सवाल यह है कि किसी परिपथ में कई सारे बल्ब श्रेणी क्रम में लगे हैं। चलो पहला बल्ब, दूसरा बल्ब, तीसरा बल्ब, चौथा बल्ब, ये सारे के सारे श्रेणी क्रम में लगे। और बोला जा रहा है कि और कोई एक बल्ब बंद हो जाए। अब देखो इन्होंने कहा है कोई और कोई बल्ब बंद हो जाए। अब भाई अगर पहला वाला बल्ब बंद हो गया, अगर पहला वाला बल्ब बंद हो गया तो बाकी सारे के सारे बंद हो जाएंगे। बहुत ध्यान से सुनना, कोई धारा आगे बह नहीं पाएगी, समझ रहे ना। मान लो, मान लो ये लास्ट वाला बंद हो गया, ये लास्ट वाला बंद हो गया तो बाकी सारे जो है जलते रहेंगे। अरे समझ पा रहे नहीं समझ पा रहे जो मैं कहना चाह रहा हूं? तो ये डिपेंड करेगा कि कौन सा बल्ब फ्यूज हुआ है। मान लो अगर ये वाला बल्ब फ्यूज हो गया, ये वाला बंद हो गया, तो इसके पहले वाला जलेगा, बाकी नहीं जलेंगे।
समझ रहे हैं? अब पूरे सवाल को पढ़ के देखिए, इन्होंने कहीं पर भी ये चीज एक्सप्लेन की है। यदि किसी परिपथ में कई सारे बल्ब श्रेणी क्रम में जुड़े हैं और कोई एक बल्ब बंद हो जाता है, कोई एक का मतलब ये वाला भी बंद हो सकता है, ये भी बंद हो सकता है, ये भी बंद हो सकता है, तो क्या आंसर होगा? कुछ बल्ब फट जाएंगे, कुछ बल्ब जलेंगे, कुछ नहीं जलेंगे, अन्य सभी बल्ब जलना बंद कर देंगे, अन्य सभी बल्ब जलेंगे। बताइए उत्तर बताइए। देखो सबने अपनी पार्टी बदल ली, सबने अपनी पार्टी बदल ली। इसका जो सही आंसर जाना चाहिए वो बी वाले उत्तर के साथ जाएगा। कुछ बल्ब जलेंगे कुछ नहीं जलेंगे, उसका रीजन यही है कि मान लो ये वाला बल्ब फ्यूज हो गया तो कुछ और होगा, आगे वाला बल्ब फ्यूज हो गया कुछ और होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी परिपथ में बहने वाली धारा को मापने के लिए, किसी परिपथ में बहने वाली धारा को मापने के लिए अमीटर कैसे जोड़ा जाता है? बताओ अमीटर कैसे जोड़ा जाता है? तो आप मुझे बताइए, जैसे कि इस परिपथ में मुझे धारा मापनी है तो अमीटर को कैसे जोड़ोगे? कह देना अमीटर को इस परिपथ के सीरीज में जोड़ा जाता है बच्चों, और अमीटर को परिपथ के सीरीज में जोड़ा जा रहा है तभी तो धारा माप पाएगा, है ना। तो आंसर किसके साथ जाना चाहिए सर? अमीटर हमेशा सीरीज में जोड़ा जाता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? बताइए अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? तो अभी अभी मैंने बताया ना, जो भी हमारा अमीटर होता है बच्चों, उसका आइडियल प्रतिरोध हमेशा जीरो होना चाहिए, आदर्श प्रतिरोध जीरो होना चाहिए, ताकि यहां से निकलने वाली धारा के मान में कोई फर्क ना आए। जितनी धारा अमीटर को लगाए बिना निकल रही थी, उतनी धारा अमीटर को लगाने के बाद भी निकलनी चाहिए। इसीलिए तो अमीटर का आइडियल प्रतिरोध कितना होता है सर? बहुत कम होता है, लगभग जीरो के बराबर होता है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अरे वाह, ये बड़ा अच्छा सवाल है, बताइए आंसर। हाँ, जीरो का ऑप्शन इतना उमंग, जीरो का ऑप्शन नहीं था। यदि किसी चालक के सिरों पर विभवांतर को आधा कर दिया गया, सेम वही सवाल, ये देखो 2016 में आया हुआ सवाल है, विभवांतर को आधा कर दिया। लेकिन इनकी अच्छी बात यह है कि इन्होंने सिर्फ धारा के बारे में पूछा है कि बताइए धारा क्या हो जाएगी। तो बच्चों एक बात बताइए, आई बराबर क्या होता है? V बटे आर। अब आपने कहा वोल्टेज को आधा कर दिया, तो मेरे भाई फॉर्मूला देख लीजिए, वोल्टेज आधा हो गया तो धारा आधी हो जाएगी। लेकिन अगर रेजिस्टेंस तुम पूछ लेते धोखे से सर, तो वोल्टेज को बदलने से रेजिस्टेंस नहीं बदलता, रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहता। समझ रहा ना? तो आंसर किसके साथ जाएगा? धारा आधी हो जाएगी, will be half, option number D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताओ, विभवांतर को स्थिर रखते हुए एक परिपथ का प्रतिरोध आधा हो जाता है। अब इन्होंने बोला प्रतिरोध आधा हो जाता है, तो बताइए धारा क्या हो जाएगी?
तो बच्चों एक बात बताओ, अगर मैं विभवांतर को स्थिर रखते हुए धारा का प्रतिरोध आधा कर दूं तो वाई आई बराबर होता है वी बटे आर। इन्होंने कहा है सर परपथ का प्रतिरोध आधा कर दो, सर इस आर को आधा कर दीजिए, तो आर आधा हो जाएगा तो ये दो पहुंच जाएगा ऊपर, तो धारा बताइए कितने गुना हो जाएगा सर, धारा हो जाएगी दुगुनी। प्रतिरोध आधा कर दिया तो धारा कितनी हो जाएगी सर, धारा हो जाएगी डबल, ऑप्शन नंबर ए के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए निम्न में से किस, इनमें से किस का उपयोग परपथ को तोड़ने या विद्युत परपथ को बंद करने के लिए किया जाता है? बताइए, परपथ को ओपन करने यानी परपथ को क्लोज करने के लिए किया जाता है, बताओ परपथ को तोड़ने या बंद करने के लिए किया जाता है, बताइए। Yes very good very good, सबके आंसर एकदम सही आ रहे हैं। अरिजीत सरदार, आशीष, जेंटल बॉय, ओम प्रकाश। तो मैं आपको बता दूं, ये जो आपके इलेक्ट्रिक स्विच होते हैं ना बच्चों, ध्यान रखना, ये जो इलेक्ट्रिक स्विच होते हैं ना, ये स्विच ही जब चट चट दबाते हो ना तो वो इलेक्ट्रिक सर्किट को ब्रेक और ओपन कर देते, तोड़ देते हैं और जोड़ देते हैं। बच्चों इलेक्ट्रिक स्विच हमेशा जो बनाए जाते हैं वो नॉन कंडक्टर के बनाए जाते हैं ताकि आपको करंट ना लग सके, है ना। तो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, सी के साथ जाएगा, स्विच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अड़तीस नंबर, ये एनटीपीसी 2016 में आया हुआ सवाल है, ध्यान से पढ़िए, बताइए आंसर क्या होना चाहिए। बिजली के बल्ब पे लगी बिजली की रेटिंग 100 वाट है। अच्छा इन्होंने कहा है कि जो रेटिंग है वो 100 वाट है। अच्छा बच्चों वाट का मतलब होता है जूल पर सेकेंड, और जूल पर सेकेंड का मतलब होता है कि एक सेकेंड में कितने जूल ऊर्जा खर्च होगी सर, 100 जूल की, बताओ। हाँ, एक सेकेंड में कितने जूल ऊर्जा खर्च होगी, 100 जूल की ऊर्जा खर्च होगी, बताइए उत्तर क्या है। तो पहला आंसर लिखा हुआ है बल्ब प्रति घंटे 100 जूल प्रति घंटे, नहीं सर। प्रति सेकेंड 100 जूल, ये सही है सर। प्रति घंटे नहीं सर, प्रति मिनट नहीं सर, देख लो। तो आंसर किसके साथ जाएगा, आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ कि बल्ब जो है प्रति सेकेंड कितनी जूल की ऊर्जा खर्च करेगा, 100 जूल की ऊर्जा खर्च करेगा। सर नोटिफिकेशन नहीं आया क्लास का, कोई बात नहीं दोस्त, आप आ तो गए हो, है ना। चलिए तापमान बढ़ाने से बताइए शुद्ध धातुओं का प्रतिरोध क्या होता है। कोई बात नहीं, एक बार पहले सब लोग थोड़ा सा समय निकालिए, पांच मिनट का समय नहीं, दो मिनट का समय दीजिए, और जहां जहां पहले वीडियो आप शेयर कर सकते हैं पहले सब जगह वीडियो को शेयर कर दीजिए, जितने भी ग्रुप में शेयर कर सकते हैं हर जगह पहले वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि संख्या थोड़ी बढ़ सके। बताइए उत्तर क्या होना चाहिए। तो तापमान बढ़ाने पर सभी धातुओं का प्रतिरोध क्या होता है? बच्चों हमेशा याद रखना, जब भी कभी धातु की बात करेगा या फिर मिश्र धातु की बात करेगा तो धातु कह दो या फिर मिश्र धातु कह दो, इन सभी की जब भी कभी हम लोग टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर को बढ़ाने के बाद ध्यान रखना इनका प्रतिरोध बदल जाता है, बढ़ जाता है, प्रतिरोधकता भी बढ़ जाती है, लेकिन जो कंडक्टिविटी होती है, चालकता होती है, वो घट जाती है, है ना।
तो ये तुम्हारा धातु के लिए है, लेकिन अगर यही चीज जो है ना अधातु के लिए पूछा जाता या फिर अर्धचालक के लिए पूछा जाता, <coughs> अर्धचालक या अधातु के लिए पूछा जाता, तो याद रखना इस वाले का जस्ट क्या कर देना आप, उल्टा कर देना बस, ठीक है। तो आंसर किसके साथ जाएगा? तापमान बढ़ाने से शुद्ध धातु का प्रतिरोध क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहिए। क्लियर है? चलिए ओके बच्चों, इसका डिटेल कॉन्सेप्ट ना मैं उस पे एप्लीकेशन पे पढ़ाया है, आप एक बार पढ़ लेना, और जहां जहां कॉन्सेप्ट है वहां वहां मैं बता रहा हूं, ठीक है। बताओ, बल्ब के फिलामेंट को प्राप्त करने के लिए अत्यंत पतला क्यों बनाया जाता है? चलो अच्छा, यही वाला कॉन्सेप्ट मैं पूरा बता दूं। देखो जैसे कि मान लीजिए ये बल्ब है, मैं आपको बता दूं बल्ब के बारे में जितनी बातें हैं सुनिए। बल्ब के अंदर का जो फिलामेंट होता है, ये जो फिलामेंट है, ये जो फिलामेंट है सर, ये बनाया जाता है तुम्हारा टंगस्टन का, टंगस्टन, या फिर ध्यान रखना ये बनाया जाता है निकल क्रोमियम स्टील का, निकल क्रोमियम स्टील। हमेशा ध्यान रखना बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बनाया जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फिलामेंट जो है ना हमेशा उसका उच्च गलनांक होना चाहिए ताकि वो गल ना सके, है ना, और उच्च प्रतिरोध भी होना चाहिए ताकि ज्यादा प्रतिरोध होने पर ऊष्मा ज्यादा उत्पन्न हो, और ऊष्मा ज्यादा उत्पन्न होने पर आपको रोशनी ज्यादा मिले। टंगस्टन का गलनांक याद रखिए तैंतीस सौ अस्सी। अब आप मुझे ये बताओ, हम लोग इसके गलनांक को पतला और कह सकते हो लंबा क्यों बनाते हैं? तो बच्चों इस बात को ध्यान रखना, इसके, इसके फिलामेंट को हम लोग कैसा बनाते हैं, कह देना पतला बनाते हैं, उसके अलावा लंबा बनाते हैं। ऐसा क्यों सर? तो आपको फॉर्मूला पता है, आर बराबर होता है रो इंटू एल बटे ए। अगर तुमने लंबाई को बढ़ा दिया यानी लंबा बना दिया, एरिया को कम कर दिया मतलब पतला बना दिया, तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो उच्च प्रतिरोध पाने के लिए हम पतला और क्या बनाते हैं, लंबा बनाते हैं। अगर कोई पूछे कि इसके अंदर कौन सी गैस भरी जाती है, तो कह देना इसके अंदर भरी जाती है आर्गन, और कभी-कभी हम भरते हैं इसमें नाइट्रोजन। क्लियर है ना? बताइए। तो बल्ब के फिलामेंट को प्राप्त करने के लिए अत्यंत पतला क्यों बनाते हैं? ताकि उसकी प्रतिरोध उच्च हो सके। प्रतिरोध बताना है, प्रतिरोधकता नहीं बताना है। तो चलो ऑप्शन नंबर सी लगा देंगे, धोखे से भी सी ना लगा देना, क्योंकि लंबाई और एरिया बदलने से प्रतिरोधकता नहीं बदलती। समझ में आया ना? चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए आंसर दीजिए जल्दी से, बताइए इसका आंसर।
क्या बात है सर, आपका Foundation Batch का क्लास लेना है। भाई मैंने शुरुआत में नंबर दिया था, मैं फिर से नंबर दे दूं, अगर किसी को भी बैच कंप्लीट लेना है जिसमें आपको पूरी थ्योरी पढ़नी है तो तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ सात इस पे कॉल कर लीजिए, या फिर एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए my Pathshala, my Pathshala play store से डाउनलोड कीजिए। मेरा खुद का बेसिक साइंस ले सकते हो, साइंस ले सकते हो, पूरा फाउंडेशन ले सकते हो। लेकिन जब भी कभी लीजिए तो उसमें कूपन कोड योडी टेन लगाइए ताकि आपको डिस्काउंट मिल सके, डिस्काउंट मिल सके, इसलिए कूपन कोड योडी टेन लगाइए, ठीक है। चलो आगे देखिए, बोला जा रहा है कि निम्न में कौन सा कथन सही है। फ्यूज वायर बनाने के लिए पीबी प्लस एसएन मिलाया जाता है, एकदम सही भाई। फ्यूज वायर जो है वो हमेशा low melting temperature PB plus SN, जिसको आप सोल्डर बोलते हो, ये बात एकदम सही है, है ना। फ्यूज वायर हमारा विद्युत तार से कनेक्ट किया जाता है, ये भी सही है। फ्यूज वायर बनाने के लिए चयनित पदार्थ का गलनांक उच्च होना चाहिए, गलत। फ्यूज वायर हमेशा लो मेल्टिंग टेम्परेचर का बनाया जाता है। सर पहला और दूसरा हमारा सही है, पहला और दूसरा सही है, ऑप्शन नंबर सी के साथ, ये देखो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस, बताइए यदि दिए गए प्रतिरोध आर को दो बराबर भागों में काटा जाए तो प्रत्येक भाग का प्रतिरोध क्या होना चाहिए, यह सवाल है। ओके, तो आप मुझे बताओ, मान लीजिए मेरे पास ये कोई वायर है और इस वायर को मैंने दो भागों में काट दिया, दो भाग का मतलब ये हुआ कि यहां से काट दिया ऐसे, तो जब दो भागों में काटोगे बच्चों तो इसका मतलब ये हुआ कि इनका एरिया जो पहले यहां था एरिया, वो एरिया यहां पर भी एरिया सेम रहेगा, लेकिन दो बराबर भागों में काटने से लंबाई कम हो जाती है और लंबाई कम हो जाने की वजह से लंबाई आधी आधी हो जाएगी। तो आपको पता है कि जो भी हमारा प्रतिरोध होता है सर, जो भी हमारा प्रतिरोध होता है आर, वो लंबाई के समानुपाती होता है। एरिया तो कांस्टेंट है, मटेरियल भी कांस्टेंट है, तो दोनों का रो वो भी कांस्टेंट होगा, पदार्थ दोनों का कांस्टेंट है तो रेजिस्टिविटी रो कांस्टेंट होगी, लेकिन लंबाई आधी आधी होने से सर रेजिस्टेंस भी आधा आधा हो जाएगा। देख लो, ठीक है। तो आंसर किसके साथ जाएगा सर? प्रतिरोध आधा आधा हो जाएगा, option number B, R by two. ठीक है, चलो आगे देखिए, किसी पदार्थ का, अरे यार भाई साहब सौ रुपए का इनाम, याले क्वेश्चन में सौ रुपए का इनाम है, क्वेश्चन बड़ा खास है और देखिए आपको कंफ्यूज कर देगा। सोनू कुमार कुछ कह रहा है प्रतिरोधकता तो बनापत, मैं निकल लिया सोनू कुमार, एक बार और कमेंट कर दो सर, अपना नंबर दे दो, मुझे ALP के कोर्स के लिए बात करनी है। मैंने बताया तो आप मेरा पर्सनल नंबर ले लो, अभी उन्नति सर उठाएंगे, उसके बाद जो है ना, उसके बाद ये मेरे पास आ जाएगा। <coughs> सर मेरा एसएससी जीडी में हो गया, लेकिन मेरा ड्रीम जो है एलपी है, ठीक है। चलो यह सवाल बड़ा खास है, किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता इनमें से किस कारक पे निर्भर करती है? बच्चों आप सब लोग को पता है कि प्रतिरोधकता जो रो होती है बच्चों, अगर मैं पूछूं रो किसके बराबर होता है, सर रो का फॉर्मूला होता है R into A upon L. Sir ये प्रतिरोधकता का फॉर्मूला होता है, बताइए। लेकिन मैं आपको बता दूं ये जो प्रतिरोधकता है ना ये क्षेत्रफल पे निर्भर करती है, ना प्रतिरोध पर, ना लंबाई पर। क्यों सर? फॉर्मूले में तो है। नहीं भाई, प्रतिरोधकता सिर्फ और सिर्फ दो चीजों पर निर्भर करती है, एक तो पदार्थ के तापमान पर और दूसरा पदार्थ पर। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास स्टील है, अब आपके पास स्टील का तार हो, स्टील का बोर्ड हो, स्टील का मोबाइल हो, तो उसकी जो प्रतिरोधकता यानी रेजिस्टिविटी है वो सेम रहेगी, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो लंबाई चौड़ाई बदलने से, खींचने बीचने से प्रतिरोधकता नहीं बदलती, ठीक है। उनतालीस क्वेश्चन सोनू कुमार कह रहा है, फिर से बता दीजिए, ठीक है। चलो एक बार उनतालीस क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये देखिए उनतालीस क्वेश्चन को सोनू कुमार ने एक बार फिर से रिक्वेस्ट की है, मैं एक बार बता देता हूं। तापमान बढ़ाने पर शुद्ध धातुओं के प्रतिरोध पर क्या फर्क पड़ता है? तो जब हम लोग तापमान बढ़ाते हैं तो पहले प्रतिरोध बदलता है, मतलब पहले प्रतिरोधकता बदलती है, ध्यान रखना, पहले प्रतिरोधकता बदलती है, फिर उसके बाद प्रतिरोध बदलता है, यानी वो बढ़ता है और कंडक्टिविटी घट जाती है, है ना। और अगर पहले मतलब प्रतिरोधकता बदलती है, और अर्धचालक की बात करते हैं तो याद रखना अर्धचालक में जब भी कभी हम लोग टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इसका पहले प्रतिरोधकता घटती है, है ना, उसके अलावा रेजिस्टेंस घटता है और कंडक्टिविटी बढ़ती है। बताओ, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। हम लोग कहां तक पहुंच रहे थे? हम लोग पहुंच रहे थे तैंतालीस के बाद ये रहा चवालीस। ये सवाल देखो कितना प्यारा सवाल है। अभी अभी इसका आधा सवाल मैंने अभी सॉल्व कराया था, अब इसका आधा सवाल पूरा हो जाएगा। बताइए आंसर दीजिए, क्या आंसर है? नो। आगे देखिए, सौ ओम प्रतिरोध वाले एक धातु के तार को मोड़कर लम, मोड़कर लंबाई के बराबर पराधीन का वृत्त बनाया गया। यानी मेरे पास एक तार है बच्चों, इस तार का प्रतिरोध कितना है? सौ ओम। और इस तार को मोड़कर मैंने देखिए क्या बना दिया सर, एक वृत्त बना दिया ऐसे। तो बच्चों ये बताओ इस वृत्त का प्रतिरोध भी तो नौ हो, सौ ओम होगा, है ना। <clears throat> देखो आंसर सबने गलत कर दिया, आंसर सबने गलत कर दिया, 99% सबका आंसर गलत है। तो वृत्त के व्यास के परिता, यानी व्यास ले लो, एक पॉइंट ये ले लीजिए व्यास का, दूसरा पॉइंट ये ले लीजिए। तो बच्चों व्यास के परिता आपको तुल्य प्रतिरोध बताना है। आपने 100 ओम के प्रतिरोध को एक तार में बनाया और व्यास के परिता जो है ना, ध्यान रखना, आपको तुल्य प्रतिरोध बताना है। तो बच्चों 100 ओम को तुमने वृत्त बना दिया, तो ऊपर वाले आधे भाग का प्रतिरोध कितना हो जाएगा? कह देना ऊपर वाले आधे भाग का प्रतिरोध 50 ओम, नीचे वाले आधे भाग का प्रतिरोध 50 ओम।
अब ये बताओ ए और बी के बीच व्यास के परिता मुझे तुल्य प्रतिरोध बताना है, तो ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा सर इन दोनों का समांतर, और जब बराबर प्रतिरोधों का समांतर होता है सर, बराबर प्रतिरोधों का समांतर कितना होता है, कह देना बराबर प्रतिरोधों का समांतर होता है पचास बटे दो। तो आंसर किसके साथ जाएगा सर, आंसर जाएगा पच्चीस के साथ। ये सवाल का सही उत्तर है। सब लोग आप पचास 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 दे रहे थे, पचास नहीं सही है ना। <laughs> चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए, बताइए आंसर, क्वेश्चन नंबर 46 आंसर दीजिए। क्या बात है, तो दिए गए परिपथ में तीन ओम प्रतिरोध में धारा बताइए। आप पहले सर्किट को देख लो, सर्किट में यहां पांच वोल्ट की बैटरी लगी हुई है और ये चार और तीन का सीरीज है। तो बच्चों चार और तीन का अगर सीरीज है तो इनका नेट रिजल्टेंट कितना हो जाएगा, कह देना सात ओम। अब बताओ नेट धारा कितनी हो जाएगी सर, नेट धारा हो जाता है वोल्टेज बटे करंट। देखिए वोल्टेज तुम्हारा पांच वोल्ट, नेट रेजिस्टेंस सात ओम, तो यहां से कितनी धारा बहेगी, पांच बटे सात। सर यहां से पांच बटे सात एम्पियर की धारा बहने वाली है, और जितनी धारा बहेगी मेरे भाई उतनी तो धारा कहां पहुंचेगी, तीन ओम में पहुंचेगी, ऐसे सीरीज है। तो पांच बटे सात एम्पियर इस सवाल का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसको लगा के देखिए। निम्नलिखित चित्र में क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, ये छियालीस था, ये पैंतालीस है, नंबरिंग फिर इधर उधर हुई है, है ना। तो बोला जा रहा है निम्नलिखित चित्र में प्रदर्शित ए और बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध बताइए। सर ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध बताना है, ये रहा तुम्हारा ए और ये रहा तुम्हारा बी, इसके बीच तुल्य प्रतिरोध बताना है। दिखाई दे रहा है ना सबको? तो आप कह सकते हैं कि सर ये तीन ओम का है, ये तीन ओम का है, सर ये तीन ओम का, मुझे ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध बताना है, ये रहा ए, ये रहा बी, बताओ कैसे निकले रहा। तो बच्चों ये, ये तीन, ये तीन ऐसे सीरीज कर दो, तो तीन और तीन का सीरीज छह, और छह और तीन के साथ समांतर करना पड़ेगा नीचे वाले तीन के साथ, तो छह गुणे तीन बटे छह प्लस तीन, आर वन आर टू बटे R one plus R two लगा दीजिए, है ना। तो मेरे भाई ये अठारह बटे नौ और अठारह बटे नौ कितना हो जाएगा, दो ओम हो जाएगा। तो यहां पर जो नेट रेजिस्टेंस आ जाएगा सर ये दो ओम हो जाएगा। नंबरिंग थोड़ा सा मिस्टेक है, आप सही कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये तुम्हारा था छियालीस, सैतालीस, सैतालीस आगे है, ठीक है, कोई बात नहीं, सैतालीस हम लोग आगे कर लेते हैं। बताइए उत्तर, आंसर दीजिए, आंसर दीजिए।
यदि किसी चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर नहीं करता, बोला जा रहा है किसी चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर नहीं करता। तो बच्चों एक बात बताइए, चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर नहीं करता? तो प्रतिरोध ध्यान रखना किस पर निर्भर करता है, रजिस्टिविटी पे निर्भर करता है, लंबाई पे निर्भर करता है, एरिया पे निर्भर करता है। इवन चालक का प्रतिरोध तो टेम्परेचर पे भी निर्भर करता है। तो बच्चों चालक का प्रतिरोध इन चार चीजों पर निर्भर करता है, ध्यान रखना। बोला जा रहा है किस पर निर्भर नहीं करता। देखो कुछ लोगों ने गलत कर दिया क्वेश्चन नंबर 47 का आंसर, है ना, ठीक है। तो बहुत सारे लोग इसका आंसर तापमान दे रहे हैं। बच्चों निर्भर करता है अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल, लंबाई, सब पे निर्भर करता है, लेकिन चालक में प्रवाहित होने वाली धारा इस पर निर्भर नहीं करती। बताओ धारा का मान बदल दीजिए, क्या प्रतिरोध बदलता है? याद करो मैंने पहले पढ़ाया था। Option number D. Next question देखिए, बताइए 48 नंबर बताइए आंसर क्या होना चाहिए, आंसर दीजिए। रमेश एक बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए एक पदार्थ का चयन करता है। रमेश एक बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए एक पदार्थ का चयन करता है। अब बताइए उसके चयन में क्या क्या गुण होना चाहिए। बच्चों बल्ब का फिलामेंट बनाना है, किसका फिलामेंट बनाना है? बल्ब का। तो बल्ब का फिलामेंट निम्न ढलान का नहीं होता भैया, बहुत उच्च ढलान का होता है, गलत है सर। उच्च तापमान की चमकने में क्षमता, ये सही है सर। उच्च प्रतिरोध, ये भी सही है सर। तो बल्ब के अंदर ये दूसरी और तीसरी लाइट क्वालिटी होनी चाहिए। अभी मैंने बल्ब के फिलामेंट के बारे में पूरी डिटेल एनालिसिस आपको बताई है, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए, दूसरा और तीसरे के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 49 नंबर, जल्दी से आंसर पढ़िए। क्या बात है, यस वेरी गुड। थोड़ा एक बार सेशन को लाइक वाइक करते रहिए भाई, और जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया एक बार शेयर कर दे। बताइए आंसर क्या है। 100 वाट रेटिंग वाले एक इलेक्ट्रिक हीटर और 200 वाट रेटिंग वाले एक इलेक्ट्रिक गीजर। तो बच्चों 100 और 200 को अलग क्यों किए हो, 100 और 200 को अलग क्यों किए हो, 100 और दो, 2000 को एक साथ जोड़ दीजिए तो 3000 वॉट हो गया, 3000 वॉट। अब देखो प्रतिदिन 4 घंटे और कितने दिन चलाया जाता है, 10 दिन। तो 2000 और 1000 को जोड़कर 3000 बनाया, प्रतिदिन 4 घंटे 10 दिन, और डिवाइड बाई तुम्हें 1000 भी करना पड़ेगा, तब कहीं जाके ये नंबर ऑफ यूनिट या फिर किलोवाट आवर आएगा। बताओ किलोवाट आवर आएगा, समझ में आया नहीं आया? ठीक है, तो बताइए आंसर कितना जाएगा। तो कह देना तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, चार तीन बारह और एक सौ बीस वॉट इसका सही आंसर है, 120 वाट सर, यही हमारा किलोवाट आवर होगा, ऑप्शन नंबर सी।
ओके चलो देखो, अरे पचास नंबर देखिए, बताइए बताओ। नीचे दिए गए परपथ में कुल धारा के मान की गणना कीजिए। नीचे दिए गए परपथ में कुल धारा के मान की गणना कीजिए, है ना। तो जो दिखाया गया है मुझे वो दो ओम दो ओम, बच्चों दो ओम यहां है, दो ओम यहां है, तो इसका जो नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा दो प्लस दो यानी चार ओम तुम्हारा नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा। बैटरी तुम्हारे चार वोल्ट की दिखाई रही है, तो धारा का मान हो जाएगा चार वोल्ट की बैटरी, चार ओम रेजिस्टेंस, धारा का मान हो जाएगा एट एम्पियर। तो बताइए बहने वाली धारा कितनी हो जाएगी, वन एम्पियर के साथ, ऑप्शन नंबर बी के साथ। ओके तो बच्चों सवाल तो मेरे पास और भी थे, है ना। इक्यावन नंबर से शुरू है सवाल, आप देखो बहुत सारे सवाल थे, इक्यावन नंबर देखिए, बावन देखिए, और काफी अच्छे अच्छे सवाल थे, बहुत अच्छे अच्छे सवाल थे। लेकिन अभी थोड़ा टाइम का शॉर्टेज है, तो मैं ये पीडीएफ जो है ना टेलीग्राम पे डलवा दूंगा। मैं पीडीएफ आपको एक बार दिखा देता हूं, पीडीएफ दिखा देता हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोगों को ये पूरी पढ़ाई अच्छी लगी है और आपको ऐसा लगता है कि नहीं आपने कंटेंट सर बहुत अच्छा दिया है, तो आप लोग बेसिक साइंस का कंप्लीट बैच ले सकते हो बच्चों, ठीक है। अब देखो बेसिक साइंस के अगर कंप्लीट बैच की बात करते हैं हम लोग, कि आप बेसिक साइंस का कंप्लीट बैच कैसे ले सकते हैं, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और बच्चों जब माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना तो यहां पर इस तरीके से ऊपर दिखाई दे रहा basic science and engineering drawing, है ना। यहां जैसे लर्न मोर में क्लिक करोगे तो आपको तीन चार सौ तैतालीस रुपए दिखाई दे रहा, लेकिन यहां पर have a promo code, have a promo code में योगी टेन डालिए, अप्लाई कीजिए तो ये तीन सौ निन्यानवे हो जाएगा। और आपको विश्वास मानिए इसका कंटेंट ना इसलिए जबरदस्त है क्योंकि इसमें मैंने बहुत डिटेल पढ़ाया है, लगभग सौ घंटे से ऊपर है। आप देखो ना, अभी दो महीने हुए कोर्स को, दो सौ चौसठ लोगों ने रेटिंग किया है, फोर पॉइंट नाइन रेटिंग। आप देखो कमेंट देख लीजिए ना, मैं ये नहीं करवाता हूं, ये सब अंदर इंटरनली खुद करते हैं, है ना। उसके अलावा अभी मैं आपको बता दूं एक पीडीएफ है, ये पीडीएफ अभी मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा। ये सारे के सारे क्वेश्चन अभी मैंने देखी पचास तक सॉल्व कराए, ये सब अड़तालीस अड़तालीस मैंने सॉल्व करा दिए। इसके आगे और भी क्वेश्चन है, बहुत सारे क्वेश्चन है, और वो भी अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। ये देखिए, अगर मैं थोड़ा और नीचे उतर के आऊं तो ये देखो हर तरह के क्वेश्चन मैंने इसमें डाले हैं, हर तरह के। ये देखिए, ये क्वेश्चन हमारा पिछली बार पूछा गया सवाल है, ठीक है। तो बच्चों इसमें हर तरह के क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो आपको करना क्या है कि ये पीडीएफ अभी मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, और इसके अगर सोल्यूशन आपको बाकी और क्वेश्चन के चाहिए सोल्यूशन, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बाकी और क्वेश्चन के सोल्यूशन के लिए आपको ये क्यूआर कोड स्कैन करना पड़ेगा अपने मोबाइल से। मोबाइल से जैसे ही आप स्कैन करोगे तो बाकी सारे क्वेश्चन के सोल्यूशन मिल जाएंगे। लेकिन मोबाइल से जब आप स्कैन करोगे तो स्कैन करने के लिए बच्चों क्या करना पड़ेगा, माई पाठशाला पे जब एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं हम लोग, तो वहां पर आप ये जो तीन डॉट्स है ना, तीन डॉट्स, इनको क्लिक करना और क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपका पूरा का पूरा पेज खुल जाएगा। और यहां देखो लिखा है क्यूआर स्कैनर, और क्यूआर स्कैनर को स्कैन करने के बाद जैसे ही क्वेश्चन नंबर 32 मिस्टेक है ना, मैं बता रहा हूं 32, तो क्यूआर स्कैनर को स्कैन कीजिए और स्कैन करने के बाद बाकी और क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो मैं एक बार क्वेश्चन नंबर 32 को और बढ़ लेता हूं। एक बच्चा बोल रहा है कि 32 समझा दीजिए, बस एक मिनट प्रिय, बाकी और क्वेश्चन के सोल्यूशन आप लोग कर लीजिएगा और ज्यादातर लोगों को ये पीडीएफ भी आप लोग शेयर कर दीजिएगा बच्चों, है ना। चलो क्या बोला जा रहा है, दो या दो से अधिक प्रतिरोध एक दूसरे के साथ क्रमवार में, अच्छा ये 26 है, सॉरी, ये यदि किसी परिपथ में कई सारे बल्ब क्रम से जुड़े हो और एक बल्ब बंद हो जाए, बच्चों हाँ ये कंफ्यूजन में हो सकता है। क्यों कंफ्यूजन में हो सकता है? जब पिछली बार ये पेपर आया था तो हो सकता है कि आपको किताबों में ये आंसर दिखाई दिए मिले कि अन्य सभी बल्ब जलना बंद कर देने, ये भी हो सकता है आंसर लिखा हुआ मिले, लेकिन मैं वही तो कह रहा हूं ये क्वेश्चन अधूरा है। जब तक हमें ये नहीं पता चल पाएगा कि कौन सा बल्ब फ्यूज है तब तक हम नहीं बता सकते। या तो इनको क्लियर कर देना चाहिए पहला बल्ब फ्यूज है, समझो बात को। इसीलिए मैंने इसका आंसर भी लगाया कुछ बल्ब जलेंगे, क्योंकि इन्होंने क्लियर नहीं किया है, ठीक है। सर सही से बताया, समझ में नहीं आता सर क्या करें, यज्ञ किया गया है सर, क्या करें, यज्ञ किया गया है, मैं समझ नहीं आ रहा। ओके, तो बाकी और कोई भी डाउट होता है बच्चों तो मैं आपको फिर से बता दूं, आप नंबर ले लीजिए और नंबर पे भी आप फोन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग ना ये माई Pathshala Application डाउनलोड करने के बाद इसको ले सकते हैं। किसी तरह का कोई डाउट है तो मैं एक नंबर लिख देता हूं, तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ, आप इस पर कॉल कर लीजिए। एक और नंबर लिख देता हूं, तिरानवे उनहत्तर आठ सौ अस्सी सात सौ छियालीस। तो आप बेसिक साइंस का कंप्लीट बैच यहां से ले सकते हैं। बाकी ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा। टेलीग्राम का नाम भी सब लोग सुन लीजिए एक मिनट के लिए, Pathshala Railway Exams, ये तुम्हारे टेलीग्राम का नाम है, Pathshala Railway Exams। और इस टेलीग्राम की लिंक अभी मैं इसमें पिन भी करा दूंगा, ठीक है, कोर्स में नीचे डिस्क्रिप्शन में। बहुत जल्दी केमिस्ट्री का भी आ जाएगा दोस्त, बहुत जल्दी, है ना, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.